क्या चिराग पासवान बिहार के मुख्य मंतरी के पद की महापवा कांग्शा रखते हैं? फिलहाल जिस एलाइंस में हूँ सबसे बड़ा मेरा संगर्श उसी बात को लेकर है ऐसा पॉलिटिकल फॉर्मूला आ सकता है जिसमें नीती इश्कुमार मुख्य मंतरी हूँ और चिराग वासवान उनकी कैबिनेट मंतरी हूँ राजनीतिक संभावनाओं का खेल है मुंबई के साल गही चिराग आप दो हजार दो तीम के आसपास से आना जाना शुरू हो गया बार बात नेपोटिजम का जिक्रा रहा हूँ मुझे यादा रहा था कि उनका एक अलग क्रूसेट चल रहा है नेपोटिजम अगर इस वागर मैं उनके आप फिल्म कर रहा हूँ तो मुझे लगता है रोज मुझे ही लेक्षर मिल रहा है रोज मुझे ही डांट पड़ी हूँ ती तुम जैसे लोगों की वज़ा से ही जिनकी बरवाद हुई है आज मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि बहिया 243 है मेरे पास हमारी उसकी भी तयारी है 243 सीटों पर भी लडने की तयारी है अगर ज़रूरत आ पड़ी तो त्यासत में तो यही होता है रतिस परदा है कोई आगे निकलता है कोई पीछे रह जाता है पीछे तो मैं नहीं रहूँगा मूल सवाल पर फिर लोटता हूँ चिराग क्या चिराग पासवान बिहार के मुख्यमंतरी का पद सम्हालने की महत्वा कांख्शा रखते हैं ताकि अपना एजेंडा पूरा कर सकते हैं नमस्कार मैं हूँ सौरब दिवेदी और ये है ललन टॉप का खास पॉलिटिकल प्रोग्राम नेता जी घेरे में इस प्रोग्राम में हम राजनेताओं से मुखा मुखम करते हैं समवात करते हैं उनके हिस्से के हर किस्से हर सवाल का जवाब मांगते हैं नेता जी घेरे में आज की महमान हैं लोग जंशक्ति पार्टी के राश्ट्री अध्यक्ष और जमुई से दूसरी बार के सांसद चिराग पासवान बहुत-बहुत स्वागत है आपका बहुत सारी बातें हैं करने को एक तो वो लालच है टीवी और अख़बारों वाला लालच की सबसे पहले तो मौझूदा पॉलिटिकल सिच्वेशन पर आपसे पूछ ले पर उसको फिलहाल के लिए इंतजार के मोड में डालते हैं तैंक यू आपने आते ही नहीं पूछा कि कितनी सीटों पर लड रहे हैं पर खबरों में तो हैं चिराग पासवान कभी अपने ट्वीट को लेकर कभी अपने बयानों को लेकर अब आप फुल फ्लेजर राजनेता हैं पिछले 6-7 बरस से आपको लगता है कि मीडिया में जिस तरीके के बयान दिये जाते हैं या बयान पिक होते हैं वो एक नेता की इमेज बिल्डिंग में आप सबसे डिसाइसिफ एक्टर हो गए हैं अपर्ट फॉम दा ग्राउंड वर्क जब तक आप अपने आपको नहीं दिखाएंगे आपकी केपिलिटी आपके potential उबर कर सामने नहीं आते बड़ बहराल ट्वीट जरूर आपके विचारों को आपकी सोच को जरूर जाहिर करते हैं ये एक निया माध्या में technology का जब से उप्योग जादा होने लगा है तो ये भी एक माध्या में अपने विचारों को जादा से जादा लोगों पहुचाना उन लोगों तक पहुचाना जो आगे लोगों के विचारों को जो कि मुझे लगता है राजणिती में बहुत जरूरी है विचारों का सारवजनिक तोर पर आना ताकि लोग आपको समझ पाए और फिर खभरे तब भी बनती हैं जब आपके tweet के counter में tweet होते हैं और delete होते हैं यवी फिलाल अभी एक ऐसा यह घटना घटी थी हां मैंने एक tweet किया था जवाब में था या नहीँ था पता नहीं वो मेरी जानकारी में नहीं है बट हां ऐसा भी hira सुशील मोधी से आपके political тعلूकाँ हैं या political से जादा भी है क्योंकि politics में दोनों ही तरह की चीजे होती है कई लोगों से आपके across the party line आपके पिता जी की राजनिती विरासत की वज़े से घरेलू संबंध हो जाते है तो कैसे तालुकात हैं आपके उनसे बिल्कुल घरेलू जैसा आपने जिक्रे किया मैं अभी भी मैं पुरानी तस्वीरे देखता हूँ अल्बम्स देखता हूँ तो उसमें मुझे गाहे बगाए ये तमाम चेहरे देखते हैं मुझे कहने में अती शोक्ती लगती है बट आज की तारिक में हकीकत है कि वो मेरे कलीक्स हैं या साथ में अब हम लोग राजनितिक से होगी है बट हाँ उनको मैंने तस्वीरों में उसवा कि एक चाचा के रूप में या एक अंकल के रूप में मैंने जरूर उनको देखा है बच्पन की मेरी यादे भी उनसे हुई है तो इसलिए वेक्तिका संबन बहुत अच्छे है शुष्कील मोदी जी का मैं वेक्तिका तोर पर मैं बहुत जादा आदा संबान करता हूँ पिता के साथ उन्होंने एक लंबा समय उन्होंने काम किया है ये एक छोड़ा सा परिपेक जरूर आया बट मुझे नहीं लगता कि ये कोई इतनी चिंता वाली बात मैं इस चाचा पुरान पर लोटूंगा बहुत सारे चाचा हैं सब चाचाओं को नए नए भतीजों से नए नए दावेदारों से बड़ा खत्रा महसूस हो रहा है we'll come back to that before I start discussing your journey and political journey and before that cinema journey ये एक बड़ा pressing issue है चिराग कि क्या बिहार वाकई इस वक्त चुनाओ के लिए तयार है नवंबर में कारेकाल पूरा हो रहा है जिस तेजी से कोरोना बढ़ रहा है बार की जो मौझूदा इस्थिती है और इन सब के बीच मौझूदा मुक्य चुनाओ आयुक्त का आज भी अख़वारों में बयान है कि तैस समय सीमा पर ही चुनाओ कराने की तैयारी है As a politician, what's your take? बाई देखे, चुनाओ का आयुक मुझे लगता है पूरी तरीके से सक्षम है जानकारी, इकत्रित करने के लिए, इस bत को सुनिशित करने के लिए कि जब चुनाओ हों तो वो सब के लिए उचित हूं, चुनाओ से किसी का नुक्सान नहीं हो पर एक राजनितिक दल होने के नाथे मुझे लगता हर राजनितिक दल की एक अपनी जिम्मेदारी होती है और अपनी जिम्मेदारी को निभाते हुए मैंने पश रूप से इस बात को कहा है कि ये उचित समय बिलकुल नहीं है चुनाव कराने का आज जब ना की हमारा प्रदेश बलकी पूरा देश बलकी पूरा विश्व जब इस महामारी से जूज रहा है ऐसे में बिहार में चुनाव कराना इसके काउंटर में मैं निरंतर मैं सुन रहा हूं कि लोग मुझे कुशन कर रहे हैं अमेरिका में भी तो चुनाव होंगे, यहां पे भी तो चुनाव हुए हैं, हर राज्य अलग है, हर देश अलग है, हर राज्य की परिस्तिती अलग है, आज की तारीक में बिहार को मैं हालेट करके इसलिए बोर रहा है, क्योंकि अभी तक अजादी के 70 सालों के बाद भी अर्थिक बोश डालें, क्या यह उचेत रहेगा कि उस वक्त, और पता नहीं क्यों चुनाव को लोग सिर्फ मदान के दिन से जोड़ के देखते हैं, मदान तो एक दिन हुआ जब वोटर्स निकलेगा चुनाव वोट डालने जाएगा, पर उससे पहले और भारत में जिस त दिस्टेंसिंग कर सकते हैं, बट बिहार जैसे राज्ये में, जब आप गाउं खलियानों में जाएंगे, वहाँ पर जब आप रैली करेंगे, आप कैसे सोचल दिस्टेंसिंग करेंगे, तो एक बड़ी आबादी को आप खत्रे में डाल रहे हैं, और उसके बाद सबसे प्रदेश संकट में आ जाएगा, देश संकट में आ जाएगा, वेकल्पिक प्रवधान हमारा संविधान देता है, हम उसका उप्योग क्यों नहीं कर सकते हैं, आपने अपनी चिंताओं से बतौर LJP राष्ट्री अध्यक्ष, BJP के राष्ट्री अध्यक्ष, JP नडड़ा और JDU के नीतीश कुमार को अवगत कराया, आपने अपनी चिंताओं शेयर की, क्योंकि आप लोग एक गटवंदर में, मैंने सारुजनिक तोर पर इस चिंता को मैंने जरूर अपने क्रीट के मार्गन से किया, नहीं हाँ नहीं, मैंने वेक्तिक तोर पर भी, बारतिय जिंता अब लबदी से वितनी हो, नडड़ जी ने क्या कहा, नहीं मैंने अपनी बातों को रखा, कोई ऐसा नहीं कि मैं उनसे कोई ओपिनिन लेना चाह रहा था कि उनका क्या ओपिनिनन है, बट मैंने अपनी बातों को जरूर प्रमुक्ता से उनके समाच, बीजेपी के राष्टी के राष्टी अध्यष को मिलने का समय नहीं दिया? मुख्यवंत्री इतने सारजनिक कारक्रमों में अलग-अलग माध्यमों से जोड़ते हैं, प्रेस से बात करते हैं और अपने गडवंदन के एक एहम सयोगी से बात नहीं करते हैं और फिर ये राजनितिक संदेश देने की कोशिश की जाती है कि सब कुछ ठीक है, कैसे ठीक म मैं मानता नहीं हूं इस बात को, बड़े भाई की बुमीचा, किसी बीच बचाओ की कोशिश नहीं की, भाई देखिए आज की तारीक में अगर आप इतना भी माने, जो एक आम बोलचाल में जो एक धारना बन वी है, क्या रहे लोग जिन शक्ती पार्टी, छोटी पार्टी छोटी पार्टी है, छोटी पार्टी है, इनके समर्थक कम है, ये कहा जाता है, मैं अगर उस बात को भी मैं मानूं, तो मैं कम से कम मैं डाल में नमक का काम तो करता हूं, बिना नमक के डाल का आपको स्वाद नहीं आएगा, अगर आप नमक को निकाल देंगे डाल से तो उस पुछ देनी की ताकत तो कम से कम लोग जन्शक्ती पार्टी रखती है अगर वो नहीं होती तो आप वो कितनी ऐसी अनेकों सीटे हैं और विदान सभा के चुनाओं में आप देखें मुझे लगता है एक लंबा एक बड़ी संख्या ऐसी सीटों की होती है जो इतने ही मार्जन से आप खो देते हैं तो अगर आज की तारिख में एंडिय की सरकार है प्रदेश में तो मुझे लगता है कि इसमें हर किसी की भूमिका है मैत्वपून भूमिका है तो गड़बंदन में बड़े भाई की भूमिका में कोई हो या चोटे भाई की भूमिका में कोई हो मैं वै इस पर भी बात नहीं होई होगी कि नीतिश कुमार की कैबिनेट में आपकी पार्टी का कोई प्रतिनिजित तो नहीं है। भई मैं एक बात मैं और क्लियर मैं करना चाहता हूँ संख्या को लेकर सीटो की संख्या को लेकर मुझे नहीं पता कि ये रियूमर्स कहां से सर्कुलेट होते हैं और ये सूत्र कौन से हैं जो इन बातों को इतनी प्रमुकता से दावे के साथ कहते हैं कि उस दिन भुपेंदर मैं इमानदारी से and on record categorically taking all the responsibility जो बात मैं कहने जा रहा हूँ कि अभी तक सीटो को लेकर एक बार भी भारतिय जन्दा पार्टी या जन्दादल यूनाइटेट के किसी भी नेता से लोग जन्शक्ती पार्टी के किसी भी नेता की कोई बातचीत नहीं हुई है संख्या सीटो की कहने के लिए भी हम लोगों ने एक दूसरे के सामने बातचीत नहीं किया तो संख्या को लेकर बातचीत ही नहीं है कोरानी बातचीत चिराग 2014-15 में होई हो या 2019 के लोगसभा चुनाओं में संख्या को लेकर बालकुल भाई मैं वही मैं आपको बताना भी चाहरा हूं संख्या को लेकर क्लारेटी हमलों की 2014-2015 में ही हो चुकी है 2014 में जब लोग जन शक्ति पार्टी भारती जनता पार्टी का हिस्सा बनकर एंडिये गड़ बंदन का हिस्सा बनी उसी वक्त ततकालीन भारती जनता पार्टी के राष्टी अद्धिय राजना सिंग जी से हमलों की बाचीत साथ सीटों पर तैह हो गई थी और वो साथ सीटे महतवपून इसलिए थी क्योंकि मुझे अपने पार्टी की कई ऐसे वरिश नेता हैं जो अगर चुनाओं नहीं लड़ेंगे लोग जन्शक्ती पार्टी भले कितना कहा जाए कि परिवार की पार्टी है परिवार वाद की पार्टी है बट इमानदारी से मेरी पार्टी में कई ऐसे महतवपून लोग हैं जिनका चुनाओं लड़ना मेरे लिए बहुत जादा जरूरी है तो इसलिए ये संख्या उसी के आधार पर उस वक्ट चनित की गई थी पांस सीटों पर भी हम लोग का समझाता हो सकता था चार पर भी हो सकता था या दो सीटे बाप बेटा जैसा कहा जाता है हम दो नहीं लेकर बैट जाते चुनाव लड़ ले थे किसी भी कड़बंदन में पर मेरे लिए संख्या उस वक्ट भी महत्वपून थी और ये लॉक हो गया था उसी वक्ट कि भाई साथ सीटे लोग जन्शक्ती और इसलिए 2019 में भी अगर आप देखें तो लोगसभा और राज़सभा मिला कर छे लोगसभा और एक राज़सभा की सीट देकर वो साथ का आकड़ा पूरा किया गया उसी तरीके से 2015 में विधान सभा की सीटों को भी लेकर हम लोग की चर्चा सपष्ट रूप से हो चुकी है तो इसलिए सीटों की तो हाँ जरूर जन्तदल यॉनाइटेड एक रही पार्टी न बेटीन आई है 2015 में जब आप लोग विधान सभा का चुनाओ लड़े थे तब जन्तदल यॉनाइटेड दूसरे खेमे में था अब वो आ गए हैं वापस तो तब आप 42 सीटों पर चुनाओ लड़े थे मैं यह जानना चारह हूँ कि जब 2019 में लोग सभा चुनाओ में सीटों का एड़ेस्टमेंट हुआ था तब क्या कोई इस तरह का पॉलिटिकल कमिट्मेंट आपको दिया गया था कि जब अगले बरस विधान सभा के चुनाओ होंगे तब सीटों की संख्या क्या रही है जी बिलकुल 2019 में जब यह चर्चा हो रही थी क्योंकि जन्दादल यूनाइटेड 2017 में जब एंडिये का हिस्सा बनी उससे पहले लोग जन्द शक्ती पार्टी और भारती जन्दा पार्टी ही हम लोग गडबंदन में थे और उपेंदर कुश्वा जी के एक पार्टी थी और माजी जी जो की बीच में अलग हो गया थे बट जब जन्दादल यूनाइटेड आई उस वक्त जरूर ये एक विशह उठा चर्चा के लिए कि भाई अब तमाम सहयोगियों को थोड़ा थोड़ा एड़्यसिस में करना पड़ेगा उस वक्त भी मैंने प्रमुक्ता से इस बात को रखा था कि मेरा अलाइंस 2014 में तब आपके साथ हुआ जब जन्दादल यूनाइटेड हम लोग के साथ नहीं थी जन्दादल यूनाइटेड हमारे गड़बंदन का हिस्सा जब बनी उस वक्त भी लोग जन्द शक्ति पार्टी उस चर्चा में कहीं पे हिस्से में नहीं थी तो ये जम्यदारी लोग जन्द शक्ति पार्टी की बिलकुल नहीं बनती है कि कोई नया अलाई अगर उस वक्त हमारे साथ अगर आ रहा है जिसकी जानकारी भी हम लोगो नहीं है तो उसके लिए हम लोग कॉम्प्रोमाइस क्यों करें चिराग पासवान ये कह रहे हैं कि जेडियू एंडिये के फोल्ड में आया और इसके लिए बीजेपी ने लजेपी से कोई चर्चा नहीं किये मैं बिलकुल उनकी मजबूरियों को समझ सकता हूँ क्योंकि मैंने भी जितना टीवी पे देखा ये अचानक उत्पन हुई राजनितिक परिस्तितियां थी जिसकी वज़ा से रातो रात उप मुख्य मंत्री बदल दिये गए स्यासत में जो चीज़ें अचानक दिखती है वो इतनी अचानक होती भी नहीं है जैसे मेरे प्रास जैसे वो आई हैं मैं वैसे ही आपको बता रहा हूँ मुझे नहीं पता कि उससे पहले बहाइंड दो कुछ और चल रहा था नहीं चल रहा था बहराल मैं अपना पक्ष मैं रख रहा हूँ क्योंकि मुझे उस वक्ष जानकारी नहीं थी तो इसलिए 2019 में ही मैंने इस चंता को बहुत सपश्ट रूप से उस वक्ष के भारजी जंता पार्टी के राष्ट अध्यक्ष और मौझूता ग्रह मंतरी आदनी हमिश्चा जी के समझ मैंने इस बात को रखा था और मैंने उनसे कहा था कि सर इस तरीके से अगर सहयोगी बढ़ते हैं या कोई नया दल आता है तो उसमें हमारी संख्या अगर ऐसे ही अगर कम होती रही तो एक दिन आएगा कि हम लोग तो एकदम बहुती सीमित कर दिये जाएंगे और ये परिस्तिती अगर विधान सभा के चुनाओं में भी हुई तो वो हम लोग ले जादा चिंता का विचे होगा क्योंकि माने ना माने बढ़ लोग जुन शक्ति पार्टी के लिए बिहार प्रदेश सबसे ज़्यादा महत्वपूर ने है भले हम लोग चुनाओ विभिन और राज्यों में लड़ते हो मेरी उमीद है मैं चाहता हूँ कि पार्टी और राज्यों में भी अच्छा काम करें मनिपूर में भी आज हमारे विधायक हैं वहाँ पर भी हम लोग अच्छा काम कर रहे हैं मैं चाहता हूँ कि विभिन और राज्यों में पार्टी बढ़े पट आज की तारीक में बिहार में वो आपका नूकलियस है तो वहाँ पर भी अगर कलको विधान सभा में भी अगर हमें सीमित करने का प्रयास किया जाएगा तो वहाँ से मेरी चिंता बढ़ेंगी तो उसक जरूर अमिशाजी ने इस बात का आस्वाशन दिया था इस वक्त ग्रीमंत्री है आप से और आपकी पार्टी से ये कहा था कि विधान सभा में आपको 42 सीटें जैसी 2015 में थी वैसी ही मिलेंगी भाई उन्होंने सपश रूप से जो बाते कहीं थी इसका बिट्वीन दे लाइन साब क्या रीट कर रहे हैं इंटू सिक्स कर दी जाती है तो मेरे लिए ज़रूर ये जिन्दा का विशह था कि अगर आज अगर आप मेरी सीटों कर रहे खरल देंगे तो इंटू सिक्स तो मेरे लिए विधान सभा बड़ा मुश्किल होता जाएगा तो उस वक्ष जरूर इसी के जवाब में उन्होंने कहा था कि नहीं विदान सभा की चिंता करने की जरूरत नहीं है वहाँ पर ऐसी कोई परिस्तिती उत्पन नहीं होगी वील कम बैक टू दिस पर आपने चिराग जिक्र किया कि सीटों के शेरिंग के क्रम में परिवारवाद शब्द का और I am sure you must have gotten used to it कि ये सवाल बार बार आपकी तरफ आता है आपने कहा कि हम हमारी पार्टी में और भी नेता है जिनने हमें अग्जस्ट करना है वनना से पिता पूत्र लर लेते जैसे लोग कहते हैं पर लोग ये कहते हैं कि राष्टी अध्यक्ष आप हैं प्रदेश अध्यक्ष आपके भाई हैं चचेरे भाई हैं कुल पार्टी के साथ सांसाथ इसमें से चार परिवार से हैं एक ताम विलाज जी राजी सभा तीन आप लोग सभा से समस्तिपूर, हाजीपूर और जमुई से तो क्यों ना माना जाए कि लजेपी में परिवारवाद ही में चीज है राष्टी अध्यक्ष भी वही, प्रदेश अध्यक्ष भी आधे सांसत भी उसी परिवार के आधे से ज़ादा भाई ये अपने तीन पद आपने गिनाएं पर उसके बाद प्रदेश में महत्वपून पद क्योंकि हम लोग मैं खुद युवा हूँ और युवाओं की पार्टी अमानी भी जाती है जब हमारे आपने कहा लोग जिन्शक्ति पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी है पर बिहार का संसदिय बोर्ड सबसे जादा महत्वपून और सबसे जादा शक्तिशाली बोर्ड और खासता अपर चुनाओ की दृश्टी से बोलें तो वही है उसके अध्यक्ष हैं जो की राजुतिवारी हैं जो हमारे विधायक हैं जी और केंद्रिय सतर पर भी अगर आप द सबसे उने चुनाओ लड़ा बट फिर तीन परिवार के बाहर के भी सबसे हैं मुझे लगता है कि उनका भी उतना ही योगदान है विधान सभा कि अगर आप बात करें तो 42 सीटों में से महस्तीन सीटे परिवार के लोग गई थी पर वो इतना बड़ा हवा बन जाता है इतन तो हमारे 30 लोग थे जो अपनी महनत से कही ना कही पार्टी के लिए दिन रात काम करके महनत करकर पार्टी को मजबूत करने का जिनों ने काम किया उनको वहाँ पर प्रात्मिक्ता दी गई उनके लिए और आज अगर ये कहा भी जाता है कि लोग जिन चक्ति पार्टी उकलेए लड़ती है िनके लिए सीटे ही महत्वपूर्ण है इसी लिए महत्वपूर्ण है Jackman कि अगर परिवार के ली अगर सीटे लेनी होती तो यूबई अगर बंदन में चर्चा इतनी ज्यादा हो जाती है कि कही ना कहीं उन लोग को उनका डियो नहीं मिलता है बढ़ हम विनमरता से कबूल करूंगा भाई इस बात को परिवारबात की जो आपने बात की पर इसका एक दूसरा पहलू भी मैं आपको बताऊँ वह जिसका अनुभाव जब तक मैं खुद सक्रियो उसमें नहीं किया मुझे नहीं था एक बहुत खूबसूरत अनुभाव था पापा पिता जी से एक दिन बैठके बात हो रही थी और उन्होंने मेरे चाचा जी जिनका निधन हुआ तो उनके बारे में वो कुछ बाते बता रहे रहे हैं तो उसको नहोंने कहा आज उनकी पुन्नेती थी भी है एक साल हुआ थोड़ा सा इसलिए इमोशनल भी हूँ हूँ खैद तो उसको नहोंने मुझे कहा चाचा जी को लेकर कि पहला वेक्ती जिसने मेरे लिए जंटा उठाया या मेरा पोस्त लगाया वो मेरा भाई था तो हाँ, अगर मैं उसको नहीं प्रमोट करूँ, तो किसको करूँ, आप कारे करता की बात करते हैं न, तो मीना भाई मेरा सबसे पहला कारे करता था, हकीकत है, और यहां पर मैं देखता हूँ, परिवार की बेगरना बात करूँ, तो दिन राज जितनी महनत, परिवार के सांसाथ हैं, निरंतर साल दर साल, चुनाव दर चुनाव वो अलौली से वो विधाय बनते रहे, जीते रहे, काम करते रहे. एक बार शायद उनको टिकट मिल गया होगा. दूसरी बार तो उनकी काबलियत होगी. तीसरी बार जब वो चुनाव में गया होगे कि भाई आप मोधी लहर है, मोधी लहर है 19 में कहीं तो मैंने काम किया होगा लोग को लगा होगा कि हाँ भाई ये कर रहा है, छेतर में आता है जाता है, लोगों से मिलता है तो ये सारी चीजे क्या है हम लोग के साथ छुप जाती है मैं तो वटाहों कि जहांपर लोगों का संगरश कि खतम होता है वह हों से हम लोग का जुनको नेंको कि भाइवार कहा जाता है उनलोग संगरश हूँ जोता है जहां पर कोई क कंड़त लग शाया करता है के लिकूर शाहिए सॉर्ट कोई duggy है तो अब हो गया सपने पूरे हो गया मुझे लगता है हम लोगे सपनों की सका संगर्ष शुरू होता है वो तो आप बनी जाएंगे मानी लिया जाता है कि भाया तुम उस परिवार चाहरे हो तुम तो विदायक बनोगे ही बनोगे ये कोई नहीं देखता है कि कितने ऐसे बहन मीसा बारती कभी चुनाओ नहीं हारती दो दो बार वो चुनाओ हारी और किसके सामने हारी एक कार्यकरता के सामने हारी चुनाओ जो उनी की पार्टी में लंबे समय तक जिन्होंने काम किया तो यह आप क्यो प्ला सोभाग्य हो सकता है मुझे तो यह भी नहीं पता कि दॉक्टर का बेटा, डॉक्टर क्यों, लॉयर का बेटा बन सकता है, तो हम लोग क्यों नहीं बन सकते हैं? वो पब्लिक डोमेइन में नहीं हैं. अगर बेटा पता जी के बनाएवए क्लिनिक पे जाकर काम कर रहा है, या उनकी लॉयर شॉण उठाएका, तो कोई question नहीं उठाएगा, बट यहाँ पे तो हम लोग public domain में हैं, हमारा भविश्य जंदा decide करेगी, तो फिर इसमें आपकी काबियत के लावा और कौन सी चीज़ की गुंजाइश रह जाती है, चिराग इसी एक विश्य से जुड़े दो सवाल हैं, then we'll move to next topic, एक सवाल यह ह कि बहुत सारे जो बिहार के लोग या देश के लोग, फर्ज करिये जो अपना राजनेतिक भविश्य LGP में या आपकी कमान में देखना चाहते हों, उनको हमेशा यह लगता है कि आपने जैसे कहा कि हमने प्रकोष्टों के अध्यक्षा अलग अलग उनको बनाए या दिधा नहीं है, पॉलिटिक्स में तब किसी और को मौका लगा लेकिन वो वापस आये तो सोनिया होंगे, राहल होंगे, फिर सोनिया हो जाएंगे, तो क्या LGP का शीर्ष भी हमेशा राम विलास पासवान जी के परिवार के लिए आरक्षित है, एक सवाल, और दूसरा सवाल ये, क लोगों ने कहा कि ठीक है, आपका बहुत संगर्श है और सब कुछ है, पर आपके लिए एक एजी एंट्री भी तो रही, तो वो आपको लगता है कि आगे चलकर, जो दूसरे नेता आते हैं, जिनका कोई परिवार की बड़ी लगेसी नहीं है, उनके लिए उस तरह की एंट सच्चाई है, उसके लिहाज से बहुत तगली प्रिष्ट भूमी से नहीं आते हैं. आते हैं, जिनका का मोगता है कि नहीं क्यों लोग दूसरे नमख्री भी ओनाएँ, तो इसको मैं खुद में चाहूँगा कि मैं जादा फ्री रहूंगा कि मैं जादा फ्री रहूं प्रदेश बर देश बर जादेश बर कोई और परिवार के भार का है तो पार्टी का शीर्श पर तो इस बात को क्लियरिटी के साथ कहना जाता हूं बिल्कुल आरक्षित नहीं है ईजी एंट्री जैसे आप ने बोला इस बात को मैंने भी सुकाराइग है ईजी एंट्री ज़रूर है पर मैं खुद बेक्तिकत तोर पर मैं इस बात का पक्षदर हूँ कि जादा से जादा काबलियत की कमी नहीं है, हुनर की कमी नहीं है देश बर में, दुनिया बर में, बिहार में तो खास तोर पर नहीं और बिहार जहां से हम लोग आते हैं और जिस प्रोफेशन में हूँ राजनीदी के अगर आप बात करें तो मुझे लगता है वहाँ गली, नुकर, चौक, चराहे हरी जगा वहाँ पर विशेश अगय ही मौझू है, तो वहाँ पर राजनीदीक सोच रखने वालों की कोई कमी नहीं है और मैंने खुद इस बात का इमानदार पिछले पांस सालों में प्रयास किया कि जादा से जादा ऐसे लोगों को चिनहत करकर खुद सामने लाओं और अगर आप आज की तारीक में मेरा प्रदेश में पार्टी का स्वरूर भी देखें, तो कई ऐसे लोगों को पार्टी के फ्रंट लाइन में लाया गया है, जो नहीं बोलूँगा कि हाशिये पे थे, बट हाँ, उनके हुनर की, शायद उस तरीके से उनको निखरने का या उसको उनको वैसा प्लैटफॉर्म अभी तक नहीं मिलाता, और आपके परिवार से अब कोई और व्यक्ति पॉलिटिक्स में आएगा या जितने हैं अब उतने ही रहेंगे, मेरी पूरी कोशिश है इमानदार, कि जितने हैं उतने ही रहें, बट वोई बात है भाई, गुमा पूर्सेजीत के सांसत बने, हाला कि उससे पहले वो 69 में भी अलॉली से विधायक रहे हैं, आप 1982 में पैदा हुए है, और 1983 में राम विलाज जी एक संगठन बनाते हैं, दलिट सेना, कितना आगे बढ़ पाई, नहीं बढ़ पाई, क्यों बढ़ पाई, कभी आपकी चर्च पिताजी से इस बारे में, नहीं बिलकुल, और क्योंकि एक लंबा समय, अगर आप पाई को देखें तो पाई को महज अभी 20 साल होने को आएं, लोग जन्शक्ती पाई को, पर दलिट सेना की उमर उतनी है, जितनी अल्मूस मेरी उमर है, और मुझे आज भी वो स्तापना द तो उसमें मौम के साथ, ममी के साथ, मैं उनकी गोन में, उस मंच पर मैं तफ से मौजूद हूँ, तो वो तस्वीरे भी मैंने देखी हैं, तो हाँ, वो एक लंबा समय, पार्टी की मैं हमेशा मैंने माना है कि रीड की हड़ी रही है, बैक बॉन, रहा है दलिस सेना, कई सां साथ, अभी भी मुझे पार्लिमेंट में मिलते हैं, जब मैं जाता हूं सदन में, मुझे बताते हैं कि हम लोग 80 के दशक में, हम लोग भी दलिस सेना के सदसे थे, या 90 के दशक में, दूसरे राजनितिक पार्टियों के, भारती जनता पार्टी के कई ऐसे मौजुदा सांस या उस वक मैं दलिस सेना के उस प्रकंड का अध्यक्श था, या प्रदेश में इस जगा पे था, तो अच्छा लगता है यह सब सुनके, दलिस सेना के माध्यम से जरूर मैं मानूंगा कि पिताजी ने बहुत संगर्श किया है, जिस वर्ग का हम लोग प्रतिनिद्द्व कर प्रैटफॉर्म देने के लिए ताकि वो अपनी बातों को, अपने विचारों को और अपनी वेदनाओं को कम से कम प्रकट कर सकें, कम से कम उसको मुखरता से सामने रख सकें, तो मुझे लगता है दलिस सेना का उस समाजिक स्वरूप में एक बहुत बड़ा योगदान रहा रामिलाज जी ने कभी आपसे इस बात की चर्चा की हो कि, बिक्योज वन भी लुक एट इट तो बाबु जग जीवन राम का दौर बीत रहा था, बीत ही किया था लगबग, काशी राम एक अलग किसम का जिसको हम बोलते हैं, मिलिटेंट एक्टिविजम, जो कई लोग कहते कि उन्होंने महाराष्ट्रा में रहते हुए सीखा, वो लेकर आ रहे थे, बामसेफ, बसपा इन सब के गठन की भी तयारी हो रही थी, महाराष्ट्रा में एक बड़ा अंदोलन रहा ही है, नामजियो रसाल और वो सारे लोग ब्लैक पैंथर्स की तर्स पर, वहां पर हुआ तो एक वैक्यूम भरने की कोशिश थी, या कई लोग उसको ऐसे कहते हैं कि नहीं उनके पॉलिटिकल एमबीशन थे, and he wanted to assert himself as a non-Congress alternative for the Dalit politics, तो राम विलाज जी ने कभी आपको बताया कि उनके दिमाग में क्या था ये सब बनाते वक्त? बाई मुझे लगता है हर किसी का एक अपना अनुभव होता है जो आपके वेक्तितु कोई रूप रेखा बनाता है, मुझे लगता है संघर्ष का दौर, intensity सेम रहती है, बट हर किसी का एक अपना अलग संघर्ष होता है, जो हम जैसे होते हैं जिनको नेपोकेट्स कहा जाता किसमत को दोश दे देंगे विबिन चीज़ों पर टालके उसको जेल जाते हैं कुछ ऐसे होते हैं चुनिंदा जो मुकर्ता से उन बातों का विरोध करते हैं या विरोध करने से ज़्यादा अपने अधिकारों के लिए अपने हग के लिए लड़ते हैं उसको एहमिया देते हैं प्रात्मिक्ता देते हैं पिदा जी उनमें से एक रहे इनके अपने growing up years के अपने अनुभव रहे अपने ऐसे उधारन रहे जिसकी वज़ा से ये पूरी रूप रेखा या इनका जो विक्तित है ये तयार हुआ और इनकी ये सोच आई कि नहीं इस समाज को एक ऐसा platform मिलना चाहिए और खास और पर बिहार से आते हैं और बिहार में उस वक जिस तरीके की परिस्तितियां थी और जिस तरीके का असी नबे के दशक की मैं बात करूँ खेर ऐसी तस्वीर है आज भी हम लोगो देखने को मिलती है कि एक दलिक को ही घोडी बे चड़ने से रोखा जाता है या एक दलिक परिवार को ही मंदिर में प्रवेश करने से रोखा जाता है पर असी नबे का दशक जब वो बताते हैं और इन दुनों की जब घड़नाओं का जिकर जब ये करते हैं बैठके हम लोग लंबी लंबी चर्चाएं करते हैं इसके उपर तो जब ये बताते हैं तो मुझे समझ में आता है कि ये तमाम कारण वज़ा बने ये तमाम उधारन वज़ा बने कि नों इनके दिमाग में सोच आए कि भाई दलिस सेना का गठन करना चाहिए और वो प्लाटफॉर्म मिलना चाहिए और जिनके हकों जिनके संगशों कि हम लोग बात करते हैं उसके लिए हम लग लड़ाई लड़ें से बोले नहीं कुछ लोग चार दिन बोलते हैं पांच दिन बोलते हैं गाउं में कुछ हो गया वहाँ पर चार दिन बोलेंगे और उसके आद फिर वोई परिस्तितियों में वापस अपने दिन चरहा में लग जाते हैं चीजों को भूल कर मुझे खुशी है इस बात की कि मैं ऐसे परिवार से आता हूं या मैं ऐसे विक्तितू का सुबत रूँ जिन्हों ने सिफ उन चीजों को परिस्तिती पर छोड़ा नहीं या किसमत को दोश दे का छोड़ा नहीं उन्होंने बकाइदा उसके लिए और मुझे नहीं लगता कि इतना सो समझ के जितना आप बोल रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में ये तयार हो रहा था है महराष्टा में तयार हो रहा था इसलिए इनको लगा कि मुझे भी यहां पर एक तयार करना चाहिए और अपने आपको इस तरीके से प्रोजेक्ट करना चाहिए मुझे लगता है एक के बाद एक कड़ियां जुड़ती गई ये सोच आई उनके दिमाग में कि दलिसेना का गटन होना चाहिए दलिसेना का कार है और इतने मजबूत लोग दलिसेना में जुड़े और आज भी हैं जिनोंने इनके सोच को इनके विचारों को उतनी ही प्रमुक्ता से रखा और जो वज़ा से मुझे लगता है इन्होंने एक बैटर वे चुना कि इसको जहल जाने से बहतर है इसके खिलाफ लड़ो और अपने हकों के लिए अपने अपने अधिकारों के लिए संगर्श करो चिरा कभी या आपने बिलकुल ठीक कहा और लेलन टॉप में हम लगाता है इस बा काम करने का प्रियास किया मैंने बेराल सफल नहीं हुआ को वहाँ पे कुछ बट मेरा ऐसा वेक्टिकत कोई अनुबाव में नहीं रहा हाँ बट बहुत से ऐसे मेरे पर्चित हैं और मुझे दुख होता है मैं इमानदारी से मैं बोलू मैं जातपा धरम मजभ में मैं विश् जिस तरीके से परवरिश की गई है और जिस तरीके की विचारों को जिस तरीके के संसकारों को मुझे में दिया गया है वो भेदभाव करना या अपने इसे किसी को नीचा समझना पिता जी हमेशा बोलता है कि काम से कोई छोटा नहीं होता वो प्राइड होना चाहिए जब काम करते हैं कोई भी काम करते हैं हम लोग विदेशиों में देखते हैं जो या एक्टरीशन को सम्मान मिलता है या एक प्लंवर को जा एक क्षूटा नहीं कोई नाम से छोटा नहीं होता तो मेरा कभी वैसा अनूभव भी नहीं रहा बट हाँ कई ऐसे मेरे पर्चेत हैं जिन्हों ने आकर सचाई तो है यह जाती बिल्कुल सचाई है और उसका भेट नहीं राजनीदी में आने के बाद जब गाओं भर में मेरा ब्रहमन शुरू हुआ और बिहार के विभिन जिलों में मैं गया विभिन गाओं में गया तो यह जादा प्रत्यक्ष रूप से मेरे सामने आया जिसने मुझे उतना विछलिद भी किया और यही कारण है कि मैं जात्पाद भले में विश्वास मैं नहीं रखता बट हाँ समाजिक नयाए कि लड़ाई मेरी भी है बराबरी पर जब तक हर कोई नहीं आएगा जाती से उटकर उस वेक्ती की अपनी इंडिविज्वल पहचान नहीं होगी उसका पहला नाम उसके सरनिम से बड़ा नहीं जब तक बनेगा और उसको जब तक सम्मान नहीं मिलेगा तब तक मुझे लगता है हर किसी को इसके लिए आवाज उठाएगा ये तो आपने दुरुस्त कहा कि जब तक पहले नाम का ही वजन ना हो जाए चिराग आप जब दलित सेना के स्थाफना समारू का जिक्र कर रहे थे तो आपने माता जी का जिक्र किया कई आपके परिवार करता उनके बारे में जानना चाहते हैं क्योंकि उठसुकता भी है और बातें भी खूब होती है आपके परिवार को इंट्रेक्ट रखने में या उनके कोई परिटिकल एमबीशन हो या और चीजों के संदर में क्या कहना चाहेंगे क्या बताना चाहेंगे मुझे लगता है कि एक अज़ लेड़ी जो एक कम्प्लीट स्वरूफ हम लोग जिसको मान सकते है नोट बिगॉज की शीज माई मदर इसलिए मैं बोल रहा हूँ बट मैंने उनको देखा है जिस तरीके से परिवार को वो एक साथ लेकर चली है और मुझे पता है क्योंकि अब मैं उम्र के कैसे पड़ापर हूँ जहां पर परिवार के महत्व को मैं भी समझता हूँ जब तक आप लड़कपन में होते हैं या टीनेज में आप होते हैं तो अरे क्या फैमिली फंक्शन क्या बार-बार उनका वर्डे पर जाना या क्या उनको फोन करना विश करना इस तरीके का अटिट्यूड आप में रहता है बट अब जब मैं इन माई लेट थर्टीज हूँ तो इस बात की एहमियत को मैं भी समझताओ कि परिवार आपकं कि लेकितना इंपॉर्टेंट रहता और पिदाजी के बारे में हमेशा ये कहा गया है आप हमेशा साथ लेकर चले है पर वो इतनी सहचता से परिवार को साथ लेकर चल पाए उसके बीचे सबसे बड़ा कारण ही यही है कि मॉम इनके साथ हमेशा थी कंदे से काना में रहा है मां बनाते हैं कैसे मुलाकात हुई पहली बार पापा हम बनाते हैं बड़ी इंटरस्टिंग इनकी वी एक उस वक के हिजाब से इनकी एक अपनी इंटरस्टिंग लव स्टोरी रही क्या? पता नहीं उस वक्त पिदा जी सांसर थे और मॉम के अपने प्रोफेशनल एंबिशन्स थे उन्होंने एक न्यूज रीडर के तौर और उन दिनों हिंदी चानल के दूरस्टिंग का न्यूज रीडर होना एक बड़ी पहचान थी और उसके लिए ये प्रयास कर रही थी और उसके लिए इनको था कि अगर ये कहीं रिकमेंट करेंगे तो शायद वो जॉब मिलना असान हो जाएगा बहराल उस परिपेक्ष में इनकी मुलाकात हुई और निक्स तेंग आ इनों की दोनों की शादी हुई इसके बीश में क्या हुआ जादा जानकारी नहीं है बट हाँ तब से लेकर अभी तक और ये भी काबिले तारीफ है लोग कई बार इस चीज़ को बहुत अन्नोटिस करते हैं या प्रतेक्ष रूप से सामने नहीं आता जितनी महनत मुझे लगता है इन्नोंने परिवार को एक साथ रखने में और पापा खुल कर बाहर जाकर काम कर सकें क्या आज ही तारीफ में मैं देखता हूँ कि मैं खुल कर जाकर बाहर काम कर सकूँ उसके लिए घर पे कितनी महनत करती है जो शाद हम लोग को भी नहीं दिखता I take it for granted कि मैं सुवर उठाँ तो मेरे लिए जो नाश्ता मुझे पसंद है वो ही बना होगा या जो मेरी रूटीन चल रही है मुझे अगर प्रोटीन रिंग लेना है या मुझे कोई एक कैलरी काउंट वाली डिश ही खानी है तो वो भी सही समय पर उसी जगह पर बनकर तयार हो एक दिन नहीं होती तो हमें समझ में आता है कि भाई यह तो बहुत ही एकदम दिन चल रहे है आपका अस्थ पहस्त हो गया कभी ऐसी भी बात हुई कि वो पॉलिटिक्स में आए हैं या नहीं बिलकुल भी नहीं वो एकदम खिलाफ है इसके आपकी पॉलिक शाय हैं वो आप उनके ना के बराबर इंटर्विउस देखेंगे पॉलिक डोमेन में बहुत जादा नहीं आती है बल्कि मुझे आशार होता है जब से मैं सक्रिय राजनीटी में आया हूँ अभी कल पर सो भी हम लोग कुछ तस्वीर है ये एक्चली मैं तस्वीरों का जिक्र बार बार इसले करहा हूँ क्योंकि कॉरंटीन के पीरेट ने बहुत समय दिया पुरानी यादों को ताजा करने का और परिवार के साथ नहीं यादों को बनाने का यह बहुत खुबसूरत समय मिला हम लोग को पहली बार जिंदिए में इतने सालों में पहली बार मैंने पापा की दाड़ी ट्रिम की आजकल उनके बाल भी मैं कारता हूँ मुझे लगता है तीन या चार बार हो गए है अभी मुझे लगता है परसो चौथ मैंने चौथी बार उनका हेर कट आप ने कहा नहीं कि मैं आपको भी अपनी तरह ऐसे थोगा सा बहुत तच दे देता हूं हलका सा या हेर कलर यह सुजाव इस बार दू तो यह तस्वीर हम लोग देख रहे थे तो उसमें मैं देखता था कि हर पॉलिटिकल इवेंट में मौम जरूर होती थी तो मुझे लगता था कि शाद उनके भी अपने पॉलिटिकल एंबिशन्स हैं और इसलिए वह रही हैं बट शीज वेरी क्लिर कि ने उनको राजनीती में नहीं आना है बल बेराल उनकी दरफ से एकदम क्लियर हैं कि उनको नहीं आना है बट हाँ ऐज़ा अरधांगनी मुझे लगता है उनसे जादा कॉंट्रिबूशन शायदी किसी और वाइब का हो सकता है और इसलिए कारण है कि पिछले पांच दसक्त से दिन रात पापा खुलकर बिना घर पर चिंताओं से तो ये काबिल अतारीफ है चिराग आपने अपनी मदर का जिक्र किया परिवार का जिक्र हो चुका है एक परिवार और है जिसका बार बार जिक्राता है मीडिया में और उस परिवार के लोग जब आप लोगों के विरोध में बयान देते हैं तब वो भी हैं वो बयान देते हैं उस परिवार से आपका इंट्रेक्शन होता है देखिए विक्तिक तोर पर हम लोगे संबंद बहुत अच्छे रहे हैं राजदितिक हर किसी के अपनी-अपनी महत्वकांचाह होती है उस पर मैं कोई टिपनी नहीं करूंगा और मैं रादर किसी किसी पर भी टिपनी करने के लिए मैं उच्छतवक्ति हुई नहीं क्योंकि इस परिवार को दोनों को अगर आप जोड़के देखें तो मैं सबसे चोटा महीं हूं मेरी दो बहने अगर आफ सिस्टर्स की भी अगर आप बात करें वो दोनों मुझसे उम्रों में बढ़ी है मेर की मुलाकात हुई उन हाफ सिस्टर्स से बिल्कुल निरंतर मतलब शायदी को यसी राकी गई हो जब हम लोग मैंने सामने राकी ना बनवाई हो निरंतर मुलाकाते बाचीत सुख दुख में एक साथ रहना एक साथ खड़े रहना क्या पॉलिटिकली उनको एकमुटेट नही के उपर लगाए गया है मुझे आदे 2015 का भी अगरा के विधान सभा चुनाओं के दौरान बहुत जादा प्रमुकता से परिवारबात का अरोब हम लोग के उपर वापस एक नए स्वरूप से लगाया गया उसका सबसे बड़ा कारण ही एक विधान सभा की सीट थी बोचा क को दी गई सादू भाया मैं उनको बुलाता हूं उनको दी गई वो सीट और वो भी एक कारण रहा तो ऐसा नहीं है कि पॉल्टिकली अकॉमडेट करने की कोशिश नहीं की गई जितना पिदा जी से बन पाया उस दौरान मौजूदा परिस्तितियों में उन्होंने परिवार और पार्टी दोनों को साथ लेका चलने का प्रयास किया कहां चूक हुई कहां गलती हुई मेरी समझ के परेय है सारवजनिक तौर पर क्यों इस तरीके के बेयान परिवार के उनकुछ Сदस्यों के दौरा आने लगे ये भी मेरी समझ के परेय है बद perturb उतना ही आसहज मैं पर वारिक विशो को सारवजनिक मंच पर चर्चा करने से थोड़ा आसहज होता हूँ इसलिए मैंने कभी उनके मुझ पर किये हुए कोई भी सारवजनिक टिपनी पर मैंने कभी कोई जवाब नहीं दिया, मेरा जवाब देना बनता भी नहीं है, उम्र में छोटा हूँ बड़ों को पूरा हक होता है, कुछ भी बोलने छूटा है रामिलाज जी ने कभी तकलीफ साजा किया आप से, कि यार ये इतना सब कुछ किया है, ये एक मेरे जीवन का सत्य है लेकिन उसको जो अलग-अलग मोटिवेशन के साथ उगाड़ा जाता है, या बताया जाता है मुझसे का मौमी के साथ उन्होंने आपस में जरूर डिसकस किये, पर परिवार की चिंताओं को उनके लिए तो मैं अभी भी बच्चा ही हूँ, बहले पाटी का राष्टे अद्यक्ष हूँ, तो परिवार की चिंताओं को बहुत ज़्यादा मेरे साथ साजा नहीं किया रहा है एक उमर होती है जब आप चिंताओं से मुक्त होते हैं, स्कूल की उमर, कहां पढ़ाई लिखाई हुई चिराग पासवान में दिल्ली, एफोस स्कूल में केजी से लेकर 12 त मैंने वहीं पर की, एफोस गोर्डन जूबली इंसिच्यूट, धौला कुवा में है यह स्कूल, तो वहीं पर मेरा एड्मिशन केजी में कराए गया था, और तब से लेकर बारवी तक वहीं पर तो तब कुछ जहन में था, जै क्या था, क्या बनेंगे? समाजिक कल्यान मंत्री बनूँगा, उसके अद वो रेल मंत्री बनें तो मैं जवाब होता था, तो मुझे उसका कभी समझ में नहीं आए, कि भाई, उसके लिए सबसे पहले आपको सानसाद बनना होता है, तो वो मेरी उस वक्ष समझ में नहीं आता था, इस बात का एहसास म समाजिक कैसे 9-5 जॉब होती है, या एक समाने है, उनके लिए वो समाने रूटीन होता था, मेरे लिए ये समाने रूटीन होता था, बट वो न दोनों में कोई समानेता नहीं थी, मुझे याद है कि मेरे स्कूल फ्रेंड जब यहां आते थे तो उनको ये सारा परिदिश्य लगता था कि अरे यार तुम लोगों कहां ऐसा होता है, इतने लोग होते हैं घर पे, हर समय घर में ऐसे चहल पहल रहती है, यह थो इंडिया गेट लगता है, कोई भी आ रहा है, कोई भी जा रहा है, तो इस तरहे क JEFFे लिए वो समाने नहीं था, बट वो initiatives पेर उनके हैं जा अगर मैने की सोच थी मेरी अपको भी किसी अंकल ने बता दिया था कि B.Tech में स्कोप है मेरे लिए इजी वो था एक्चुली सारे सब्जेक्स में मुझे समझ में आता था कि B.Tech Computer Science करूँगा थोड़ा सा गन्यत बन्यत भी समझ में आता है तो ये शायद मैं कर लूगा ये सोचती और ये एक ऐसा ही दौर था जब दोस्त आपको पुश कर रहे थे कि अरे अच्छे दिखते हो अच्छे दिखते हो फिल्मों में जाना चाहिए क्या कर दो तो वो एक pumping अलग से चल रही थी बैक ड्रॉप में जरूर ये चल रहा था कि भाई इवेंचुली जाना तो पॉलिटिक्स में ही है क्योंकि उस वक परिवारवाद नहीं पता था उस वक ये पता था कि जो पिता करते हैं बेटे को करना चाहिए उनके नक्षे कदमों पर चलना चाहिए तो खेर वो बहुत सारी उलजएने चल रहे थी उसमें बीटेक मुझे लगा कि मैं कर लूँगा अराम से तो वो करने की मैंने शुरुआत की फिर बीच में मुंबई डॉलिंग शुरू हो गया में मैंने एड्मिशन लिया मुंबई फिर शुरू हो गया और वीटेक शूड गया आदे में रह गया मुंबई किस साल गय चिराग आप भाई प्रिसाइसली तो अब मुझे मुटा माटी कब से जाना शुरू कर दिया इस अर्मान के साथ की हिरो बगया तो मुझे लगता है दो हजार वहीं पर लोकल कोई ऐसा नहीं कि मैं कोई एनस्टी गया है यह तो नहीं नहीं ऐसा पुछ नहीं किया है जो मुझे आसपास के जो एक पियर ग्रूप बन गया वो लोग जहां जाते थे क्या रहे आज लोकंड वाला में कोई इने महीने की क्लासे थे और यह कोर्स कर लए तो वहां पर यह च्छह महीने का कुर्स आया वह कर लेते है वैसे वैसे अपने इसाब यहां उपोजट मुझे लिया गया था अभाव इट अलग था बढ़ी कम ट्रूए लिए रहो बन गये थे लिए नो वह जाने के बहुत ही पता चल गया था बहुत ही अलग था अच्छा तब पता है कि मेरा परीचय सही चराक से भी हुआ कि मैं खुद क्या करना चाहता हूँ मेरे लिए मैंने हमेशा मैंने माना है और पापा तो कहर हमेशा बोलते हैं जो होता है अच्छे क्लिए होता है और मैं भी इस बात को मानता हूँ कि अगर आप connecting the dots देखेंगे न इतिहास की कोई ऐसी घटना नहीं हुई होगी आपकी जिन्दगी में बड़ी जिसका कोई कारण नहुआ हुआ बिना कारण के जिन्दगी में कभी किसी की भी आप भाई अपनी भी जिन्दगी अगर आप देखेंगे connecting the dots आप करेंगे बले उस वक आपको लगा होगा कि यार ये कितनी बड़ी गलती हो गई या आप मैंने ऐसा क्यों कर लिया बर दो साल, पांस साल, दस साल, पंद्रा साल के बाद आपको पता चलेगा कि ये अगर उस दिन नहीं हुआ होता तो आज ये नहीं हो रहा होता वहाँ जाने के बाद मुझे पता चला कि नहीं मैं तो बना ही नहीं हूँ मुझे डालोग रटने में दिक्कत होती थी मैं खुदी इंप्रोवाइस करके जैसे भाशन देता हूँ अभी वी जैसे आप बोलता हूँ आपको भी कई बाद लगता हूँ कोई जवाब छोटा दे दे क्यों इतना लंबा बोले ही जा रहे हो तो वहाँ पर मुझे लगता था मैं डालोग बोलने लगता हूँ मैं बोलते ही जाता था सामने वाले की भी सीन काट लेता था जिस सीन में नहीं भी बोलना होता था, उसमें भी मैं बीच में इंटरफेर कर देता था, तब मुझे पता चला कि नहीं, यह तो मेरा नाच्वल हुआ है, मैं बोल सकता हूँ, मैं भाशन दे सकता हूँ, मैं इस चीज पर वर्क करूं तो यह चीज मुझे आ सकती है, तब धीर अगर मैं सीधा अगर आजाता ना तो शायद मुझे लगता है कि आ रहे आना ही है इसले आ रहा हूं पर उस वक मैं चाहा क्या आया, लगन के साथ आया और अजा आजा एको और अजा आजा आजा And how was your co-actress? Nice, very nice Very independent, clear with her thoughts और ये मैं बात कर रहा हूं अजा भाई, मेरी फिल्म आई थी 2011 में So I am talking almost like, it's almost a decade old पहले की बात ही है लग बात दस साल होने को आए है दस साल में उनके भी खेर वेक्ते हैं तो मैं कंगना की मैं बात कर रहा हूं काफी बदलाव आए हैं और ये वाई इस चिल इंटाज भी नीचे दो On and off now On and off मतलब अब तो खेर बहुत ही सीमित होई बार बार नेपोटिजम का जिक्रा रहा है मुझे यादा रहा है कि उनका एक अलग क्रूसेट चल रहा है नेपोटिजम होगा इस वागर मैं उनके आज फिल्म कर रहा हूं तो मुझे लगता है संभावनाओं का प्रदेश है और इस पर बहुत लंबी बात हो सकती है बिहार बहुत दिल्चस्प पॉलिटिकल थियोरी इसका भी प्रदेश है मुझे एक पॉलिटिकल थियोरी बताई गई जब मैंने अपने पाठकों के सामने और लोगों के सामने इच्छा जाहिर की बताया कि मैं चिराक का इंटर्व्यू करने जा रहा हूं तो उनका अच्छा उनसे पूछिएगा कि उनकी फिल्म तो आई 2011 में 2009 में एक बड़ा पॉलिटिकल चेंज हुआ बिहार में रहुनाद ज्जा पश्मी चंपारन से सिटिंग एमपी थे मंत्री थे उनकी सीट बदलकर उनको वालमी की नगर भेजा गया और उस सीट से लजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ते हैं प्रकाज ज्जा और यह ऐसा इसलिए किया गया जो conspiracy theory देने वाले हैं कि प्रकाज ज्जा राम विलाज जी के बेटे को बेटे को launch कर रहे थे यह मैंने भी सुना था ठीक बोल रहा है अभी आपने बोला तो मुझे याद आया यह मैंने भी सुना है क्या कहना है प्रकाज जी मुझे लगता है बहुत ही मझेवे, मानेवे निर्देशक, निर्माताओं में से एक हैं उनको, हाँ मेरे जरूर इंट्रेक्शन उस वक हुए थे उनके साथ पार्टी से और चुनाओ लड़ रहे थे डिफिनेटली घर पे आना जाना उनका था प्रकाज जी को इसलिए लड़ाया जा रहा है कि इसको फिल्मों में जाना तो इनको लॉंच करेंगे पर फिर वो ये प्रतश्चो प्रमान की जरुवत नहीं आने वाले सालों ने अपने आप ही दिखा दिया उसके बाद अगर ये थेओरी आगई हो कि एक और चर्चा जो हमने सुनी लोगों से जिसका एक पॉलिटिकल कनेक्शन भी है और सिनमा कनेक्शन भी है वो ये है आप जितनी दे में भूमी का मानते हैं दिल की धड़कने उतने में जिखा रहा है कि 2019 के लोगसभा चुनाओं में और ये मैंने जब मैं खगड़िया लोग सभा में गया तो सुना भी कि वहां से आपकी पार्टी के जो सांसद हैं उनका टिकट लगभग कर चुका था महभूब अली कैसर नाम है उसका डाम विलाज जी उनसे नाखुश थे वो एक्टिव नहीं थे उनका टिकट लगभग कर चुका था लेकिन सल्मान खान का चिराग को फोन आया और उनका टिकट रिस्टोर हो गया नहीं बिल्कुल नहीं ये आपने नहीं सुनी ये थियोरी है बिल्कुल भी नहीं नहीं मैंने गाहे बगाय ज़रूर ये थियोरी सुनी है मैं आपको हकीकत बता रहूंगे, ऐसा बिलकुल नहीं सल्मान जी से मेरी कोई ऐसी बाचीत इस विशे में कभी बिलकुल भी नहीं हुई है मेरी ऐसा नहीं कि मेरी उनसे रोजी बाचीत होती है, ऐसा भी नहीं है तो इस विशे में बिलकुल भी नहीं मैं जरूर मजबूती से उनके पक्ष में था क्योंकि मेरा उनसे जितना इंट्राक्शन या मेरे एसाब से मुझे लगा कि जितनी जिम्मेदारी पार्टी ने उनको दी उतनी उन्होंने निभाई हाँ दो कदम एक्स्ट्रा बढ़कर उन्होंने शायद कारे नहीं किया हो जो अपक्षा बाकी लोगों थी पर मैं कहीं ना कहीं संतुच था इसलिए आखिर तक मैं जरूर अड़ा हुआ था इस पर कि उनको ही दुबार वहां से चुनो लड़ाना चाहिए हम 2014 के दौर में आएंगे लेकिन उससे पहले मैं एक प्रसंग पर आपकी राय जानना चाहता हूँ कई लोग इसको हिस्टोरिकल ब्लंडर कहते हैं राम विलास जी के पलिटिकल करियर के संदर्ब में 2005 में दो दफ़ा बिहार में चुनाव होते हैं पहली बार फरवरी में दूसरी बार बर में पहली दफ़ा के चुनाव में जो एक हंग एसेम्बली बनती है तो राम विलास पासवान जी और उनकी पार्टी LGP किंग मेकर बनकर उभरते हैं उन्तिस विधायकों के साथ और राम विलास जी शर्त रखते हैं कि समर्थन उसी को जो एक मुस्लिम को मुख्यमंत्री बनाए What do you think about this political gamble? मैं इस statement को ब्लंडा नहीं मानूँगा हाँ बट मैं इतना मैं जरूर मैं मानूँगा कि उस वक्त और मेरी पापा से भी बात होती है और यह मेरा ही मानना नहीं है यह उन्हीं के ही विचार है वो भी मानते हैं कि नहीं उस वक्त सरकार बना लेनी चाहिए थी 2005 फरवरी में जब 29 विधायक हमारे जीत के आये थे दस कॉंग्रेस के थे हाँ और उस वक्त मुझे याद है उस वक्त पापा का काटून बना होता था कई प्रमुक मैगजीन्स में इंडिया टुड़े वेगरा में ही मैंने देखा था कि उनके हाथ में चाबी और उनका वो क्यारिकेच अपूरा बना हुआ था की सत्ता की चाबी मैं मानता जरूर हूँ कि उस वक्त सरकार हम लोगो बना लेनी चाहिए थी ताजू मुझे इस बात पर होता है कि तथा कतित अपने आपको जितनी भी पार्टियां वहां की मौझूदा छेत्रिय जो अपने आपको सेकुलर कहती है और सेकुलरिजम को लेक या हमारी पार्टि में से किसी को बना गया है तो सेकुलरिजम के बड़े बड़े दावे करने वाले वो छेत्रिय दल उस वक्यों नहीं सामने आए उस वक्तिकत महत्वक आंचाएं इतनी बड़ी हो गए कि आपका सेकुलरिजम का आजणडा पीछे हो गया भाई हमने तो अ सरकार बनाने की परस्तिती थी बड़े लोग यह कहते हैं कि क्या एक मुस्लिम को मुक्यमंत्री बनाने से आप सेकुलर हो जाएंगे या इस राजनीतिक प्रिस्ताव का विरूद करने से आप सेकुलर नहीं रहे यह राजनीती में बहुत सी चीजे आपको सांकेतिक तोर पर करनी जरूरी है अब आज की तारीख में आप मुझे बता यह प्रधान मंत्री जब आते हैं स्क्रीम पर हम लोग तो अभी फिर भी गंचे को ऐसे लपेट के बैठे हैं वो पूरा यूं लगा के आते हैं और फिर उसको बोलेंगे तो नीशे करेंगे क्यों भाई वो तो अल आमानने तोर पर हो रहे अत्याचार या उनके साथ भेदभाव उसको दूर करने के लिए एक सांकेतिक तोर पर आपको कुछ बातों को कहना करना जरूरी होता है लादी यादो और आपडी देवी के राज में क्या बिहार के मुस्लिमों पर अत्याचार हो रहा था पंद्राबरस से क्या पॉलिटिकल सिग्नल दिया जाए तो उसको ब्रेक करना चाहते थे इसको माई कहा जाता है मुझे ये एक्वेशन्स का बनना ही नहीं समझ में आता कि क्यों और जब बनना ही नहीं समझ में आता तो उसको ब्रेक करना भी मेरी समझ में नहीं आता मुझे इतना जरू समझ में आता है कि अगर क्योंकि भारतीय राजनीती और खास्तों पर बिहार के हम लोग बात करें कितना भी हम लोग बोलने जात पाध धरम मजब पे अधारित होती ही होती है इवेंचुली सब घूम घाम के होगा पर जातियता पे आ जाता है जिसका मुझे सबसे जादा इशू है सबसे जादा दुख है मुझे किसी बात का और मुझे लगता है सिर्फ एक मात रिजातियता और ये धर्म एक कारण रहाज इसकी वज़ाद से बिहार उस तरीके से विक्सित नहीं हो पाए जिस तरीके से भारत के बाकी प्रदेश हो पाए आज भी हम लोग जब चुनाओं में मद्दान में जाएंगे तो हम लोग जाती को देखेंगे धर्म को देखेंगे तो अगर ये एक कॉंबिनेशन किसी राजनितिक दल ने बनाया हुआ है मैं उसी को ही गलत मानता हूँ तो उसको तोड़ने की बात ही नहीं है तो उसको तोड़ने की रामनास जी ने भी फिर एक रिलिजिन कार्ट ला और अंसेफ फिल कर रहे थे ऐसी बातें कहीं 2002 में कुझरात में दंगे होते हैं उन दंगों को लेकर देश के मौझूदा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर आरोब भी लगते हैं और नरेंद्र मोधी के खेमें से सफाई भी आती है कि हमें कोर्ट से क्लीन चिट मिली और ऐसा हुआ रामिलाज जी ने इस मुद्धे पर एंड ये छोड़ी थी ये एक बहु प्रचारित बात है कई राजनितिक पंडित ये भी कहते हैं कि वो तो एक बहाना था वो काफी दिनों से असहज महसूस कर रहे थे अपने मंत्राले को लेकर अपनी शक्तियों में कटौती को लेकर या जो बिहार की पॉलिटिकल एक्वेशन थी उसको लेकर और कई लोग कहते हैं जो अब लगभग स्थाईसा हो चुका है जुमला के नहीं वो तो चतुर मौसम वेग्यानिक हैं भाप गए थे कि अब ये निजाम जाने वाला है अब ये सरकार जाने वाली इसलिए वो शिफ्ट हो गए और 2014 के पहले उन्होंने फिर भाप लिया तो वही नरेंद्र मोदी जिनकी उपर इल्जाम लगाकर वो हटे थे उनको उन्होंने दुबारा से कटवंदन में शीर्ष नेतामाल लिया How do you react to these political accusations? So I'll start from the beginning जब पिदा जी ने resign किया मुझे नहीं पता आप इस बात पर यकीन मानेंगे नहीं मानेंगे मुझे भी टीवी के माद्यम से ही पता चला तो मुझे भी उसी माद्यम से ही पता चला तो ये एक ऐसी घड़ना मतब ये ऐसा कदम था उनके दोरा उठाया गया जिसमें परिवार में बैठकर कोई बहुत चर्चा या विचार विमर्श हुआ हो ऐसा नहीं हुआ था कोई बहुत सोचा समझा हो ऐसा भी नहीं था कई बार मैं बोलता हूँ कि उन्होंने अपने अनुभव के हिसाब से उन्होंने कई निर्ने लिये हैं मजबूत कठोर निर्ने भी उन्होंने लिये हैं सिर्फ और सिर्फ अपने अनुभव के अधार पर उस वक जो प्रचलित हुआ था कि 2002 में जो गोद्रा के जो कांड हुए थे उसको लेकर उन्होंने इस्तिफा दिया है मैं इस बात को मैं मानता हूँ कि उस वक जिस तरीके से परिस्तितियां थी और जिस तरीके से तथ्य सामने आ रहे थे और जिस तरीके से इस बात का धिक्र हो रहा था कि उसक्ट गुजरात की मौझूदा सरकार और उसक्ट के मुख्यमंद्री भी उस घेरे में हैं आरोपो के ये कारण था जिसकी वज़ा से विशलित होकर पिताजी ने उसक्ट ये कदम उठाया और उस वक की एंडिये की सरकार अडल जी की सरकार से उन्होंने इस्तिफा दिया बट इसको इस दुर्श्चिकों से देखना कि क्योंकि उनको पता था कि 2004 में निजाम बदलने वाले हैं जैसा आपने बोला है सरकार बदलने वाली है इसलिए उन्होंने कदम उठाया मैं इस बात को मैं नहीं मानता उस वक जरूर 2002 में परिस्तितियां कुछ ऐसी बन गई थी जिसमें गुजरात के रॉइट्स भी एक बड़ा कारण थे मुझे लगता जिसकी वज़ा से उन्होंने कदम उठाया चिराग 2004-2009 के लोकसभा चुनाओ या 2005-2009 के विधान सभा चुनाओ के आप ग्राम विलाज जी के भाषान उठाके देखें तो वो अपने स्तीते को एक badge of honor की तरह पेश करते हैं एक consistency को अट्रस करते हैं अज भी अगर आप उनसे बात करें लोग कहते हैं जो यह political you-turn word use करते हैं लोग तो उस पर आपको क्या लगता है how do you justify that भाई नियायले से बड़ा तो कोई नहीं ना अगर आप देश में अगर आप कानून का ही सम्वान नहीं करेंगे तो फिर आप वेक्टी का धाणा है तो फिर आप सब के लिए बांद के चलिए फिर आपको अदालत की क्या ज़रत है फिर आपको Nie largest ना अले से रखने की क्या ज़रत है जब एक वेक्टी को अगर उनको नियाले से ही अगर उनको clean sheet ने भीमें है कुछ भी हुआ तो लोग मानेंगे नहीं, लोग तो अपनी perception कोई लेके चलेंगे कि नई, मैं मानता हूँ इसने किया, इसलिए भले नयाले कुछ बोले, तो ये भी गलत है, और उस वक्त 2014 की भी अगर आप बात करें, उस वक्त मैंने तमाम अपने interviews में भी इस बात को मैंने ब उस वक्त भी हम लोग ये नहीं कि अगर हम लोग यूपीए के साथ रहते और हम लोग चुनाओ में इस चीज़ को लेका जाते कि नहीं उस वक्त दंगे हुए थे और ये वह था वह था, नहीं क्योंकि वह बात कब की खतम हो गई है, और हकीकत है, मैं इस बात को मैं मानता आगे बढ़ने के क्रम में ही मौसम वैग्यानिक बात आती है कि पहले वो जनता पार्टी में थे जब पहली बार सांसत बने, फिर अपनी सेना बनाई, फिर जनता दल में गए, फिर जनता दल के बाद वो जेडियू में रहे, जेडियू समता वाला जो पूरा फैक्शन था जेडियू बना, फिर जब वो समता वाला फैक्शन अलग हुआ दोहजार में और जेडियू के नौ बचे, तो नौ मैसे चार को लेकर उन्होंने लजपी बनाई, फिर वो यूपीय में चले गए, तो यूपीय क्यों छोड़ी है, जो बार बार का उनका ऐलाइंस चेंज करन लोग यह कहते हैं कि साब प्रधान मंतरी कोई भी रहे, बदो यह कहा जाता है कि राम विलास जी जब पहली बार सांशतल बने थे, तब मुरार जी देसाई प्रधान मंतरी थे, और राम विलास जी अब जब मंतरी बनाई नरेंर मोदी है, कि वो उनकी पॉल union ये है कि बाई ये पावर में आ सकता है इसके साथ हमको अटैच रहना है एक हास से कभी उन्होंने कहा कि कल को अगर मंगल क्रेपे भी कोई सरकार बनेगी तो ये भी चंद्रियान पर जाएंगे वहाँ पर भी शपर राम बिलाजी वहाँ भी बनत्री होंगी यूपिय क्यों छोड़ा भाई यूपिय उस वक्त पता नहीं आपने वो पूरा दौर उस वक्त देखा नहीं देखा उस वक्त मैं सक्रिय राजनीती में आ चुका था और मेरा ये दवाब उस वक्त और इस बात को अब मैं खुलके मैं सुकारता हूँ कि मेरा ये दवाब जरूर था पिदा जी के उपर कि हम लोग को अलाइंस चेंज करना चाहिए पर मैं उस वक्त की घटना पर आऊँ मैं ये पूरे परिपेक्ष को एक वा मैं क्लियर कर देना चाहता हूं ये नहीं कि भई हम लोग इतने विधायक जीतके आगे इतने सांसथ जीतके आगे अब इनकी सरकार बननी है या बचनी है या बनानी है तो अब हम इनके साथ जोड़ जाएं वो दोर भी याद कीजिए जब एक सांसत से सरकार गिरी थी उस वग भी तो यही आरोब लगा था कि उस वग आके आप समर्तन कर देते हैं पर पोस्ट पोल हम लोगों ने पिताजी ने और लोग जन्शक्ती पार्टी क्योंकि अब मैं पार्टी का अध्यक्षू मैं पार्टी की तरफ से मैं पूरे कैटेगोरिकली मैं इस बात को कहना चाहता हूँ कि कोई भी चुनाओ निकाल का देख लीजे पोस्ट पोल लोग जन्शक्ती पार्टी ने कभी अलाइंस नहीं किया हाँ ये कशुब संके जरूर है कि जिसके साथ हमने अलाइंस किया हमेशा सरकार उसकी बनी बहले 2004 में एंडिये छोड़कर आने की बात हो और मन्मुहन जी की सरकार बनने की बात हो या 2014 में आजके मौझूदा प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी की बात हो 2014 का अगर मैं जिक्र करूँ उस वक्त पापा बहुत क्लियर थे कि जिस अलाइंस में वो हैं उस अलाइंस के साथ ही वो आगे बढ़ना चाते थे मेरी एक जरूर सोचती क्योंकि उस वक्त पहली बार मुझे देश में एक ऐसा नेतरत व करने वाला विक्त वा दिखा जो जात पाद धरम मजब की नहीं जो कोई फ्री वीज की नहीं जो कोई लालच की नहीं प्रलोभन की नहीं सिर्फ देश की विकास की बात कर रहा है जो देश में अभी तक क्या खामिया रही है कि इन चीजों को सुधाना है मुझे उनका भाशन आज भी याद है जब वो 15 अगस को जब उनोंने लालकिला की प्राचीर से उनोंने सौचाले की बात की थी लोगोंने कितना मजाक उड़ाया था पर उसकी गंभीरता को किसी नहीं नहीं समझाता भाई आप भी गाउं से तालूग रखते हैं मैं भी रखता हूं और जो गाउं से तालूग रखता है वो ही समझ सकता है कि गाउं में सौचाले कितनी बड़ी ज़रुवत है और देश का प्रधान मंदरी जब उसका जिक्र कर रहा है मेरा उस दिन गर्व से सीना चोड़ा हुआ कि भाई ये है सही माइनों में विकास की बात करना जब तक आप मूलभूट ढाचे को आप करेक्ट नहीं करेंगे जब तक बेसिक इंफरा स्ट्रक्चर आपका सही नहीं होगा तब तक आप लाग बड़ी बड़ी बाते करने कुछ नहीं होने वाला बड़ वो कंपारिशन भी बहुत क्लियर मुझे लगा कि आप एक तरफ जहां बुले ट्रेन की बात करते हैं तो वहीं आप सोचाले का भी जिक्र करते हैं जहां आप अपने विजन को आप ब्रॉट करते हैं वहीं आप मूलभूट जरूरते क्या-क्या हैं उसकी भी आप चिंता करते हैं तो पहली बार मुझे देश में एक ऐसा वेक्ति मिला और उनके तमाम भाशन जितने मैंने उन दिनों सुने उनकी बाते सुनी उनका वो विजन सुना उससे परसनली मैं बहुत ज़ादा इंफुएंस था पार्टी में कई बार उसक्त में संसधिय बोड का अध्यक्स था अपनी पार्टी के और संसधिय बोड में जब मैं इन बातों को मैं रखता था तो कहीं ना कहीं मुझे लोगों की तरफ से भी वही फीड़बैक पार्टी के नेताओं की तरफ से भी वो फीडबैक मिलता था पापा से मैंने गाहे बगाए उस वक्त इसका जिक्र मैंने जरूर किया पर उनकी तरफ से मुझे स्ट्रॉंग एक रिलक्टेंस मुझे उस वक्त महसूस हुआ तो उस बात को हम लोगों ने जादा आगे बढ़ाया नहीं निरंतर हम लोग का पिछले गड़बंदन में प्रयास रहा कि नहीं नी फिर आपने कन्विंस कैसे किया पिता जी को यूपी ए छोड़के एंडिये में जाने को अगर नेता चुनाओं में उतरें तयारी करें अपने अपने चेतर में जाए अगर नेता ही इस चिंता में रहेगा कि मैं चुनाओ लड़ूंगा नहीं लड़ूंगा तो आपकी पारटी का प्रचार करेगा कौन आप चुनाओं से 10 दिन पहले जाएंगे तो ये तो किसी भी पार्टी के लिए किसी भी गड़बंदन के लिए उचत नहीं है हाँ बड़ी पार्टी आफिर भी एस ले सकती हैं बट लोग जिनशक्ती पार्टी और हम लोग की पार्टी के लिए जरूरी था कि समय रहते हम लोग को अलाइंस पर क्लिरेटी आए सुनिया जी से हम लोग की निरंतर मुलाकात हुई राहुल जी से मुलाकात की बाते कई बार सामने आई पर उस वक उन से मुलाकात नहीं हो पाई और एक लंबा समय बीट गया था मुझे याद है मिट फैब तक हम लोग आ गये थे और मार्च में नोटिफिकेशन आना था एपरिल में चुना होना था तो समय नहीं बचाता और उस वक मेरी और मेरे पार्टी के कई और महतोपूर्ण नेताओं की डवी हुई ख्वाइस तो यह जरूरी थी कि भाया नहीं हम लोग को एंडिया मोदी जी के साथ हम लोग को जाना चाहिए परिस्तितियां उस वक फिर ऐसी बनी और एक दिन ऐसा था कि जब क्योंकि समय बचा ही नहीं था और उस वक पिताजी के समय जब मैंने रखा कि हम लोग को अल्टरनेटिव इलायंस का हम लोग को सोचना चाहिए और भाई मैं बहुत क्लियर हूँ बार बार बोलते हैं कि भाई आप लोग अपने विचारों से समझ़ाता कर लेते हैं कोई समझाता नहीं लोग जनशक्ती पार्टी पूरी तरीके से क्लियर है कि हम लोग UPA का हिस्सा रहे हो या हम लोग एंडिया का हिस्सा रहे हो पार्टी की अपनी प्रियरिटीज हैं पार्टी की अपनी पॉलिसीज हैं इसको लेकर हम लोग पूरे क्लियर हैं, उस पे ना समझाता, यूपिये के साथ करेंगे हैं, भाई सबसे पहले तो जितना भी वंचित वर्ग है, उनकी किसी भी नीतियों के साथ कोई अन्याय नहीं, बार बार एंडिये सरकार में कहा जाते हैं कि भाई या आरक्षन विरोदी के साथ जुड़े वे जितने कानून हैं, आरक्षन के जितने विशे हैं, वंचित वर्ग के साथ जुड़े वे जितने विशे हैं, उसके उपर कोई भी निर्णे बिना बाचीत के, बिना चर्चे के और बिना लोग जिन्शक्ती पार्टी की सहमती के, और इन मुद्दों को उतिनी ही प्रहमुक्ता से उची जाती को जब जो गरीब लोगे उनको आरक्षन देने की वाति उसमें भी हम लोगे प्रहमुक्ता से रखा क्योंकि ये बात भी पार्टі के संवीदान में 2000 में जब पार्टी का गठन हुआ उसी वक्त हम लोगों ने इस बात का भी जिक्रे किया कि कोई गरीब जाती से नहीं होता है ऐसा नहीं कि भाई तुम अनुसुची जाती से हो इसलिए तुम गरीब होगे या कोई ब्रामन है या कोई अपरकास या राजपूत है तो just because कि वो जाती का है तो वो पूरी तरीके से संपन होगा गाउं में आप आज भी जाएए कई ऐसे परिवार मिलेंगे जो उसी जाती से होने के बावजूद गरीब हैं और अनुसुची जाती से होने के बावजूद संपन है, तो ये गरीबी भेदभाव देखकर नहीं आती है, तो इतने ही क्लियर हम लोग उन बातों को भी लेकर हैं, तो गरीब वर्क के लिए जो हम लोग की चिंताएं रही है, उस मुद्दे के साथ, हम लोग UPA में भी उतने ही अडिक्ट है, और यहां पर भी संदेश, कुछ देर हो गया था तब तक, देर हो गई थी, कमाल है ना, आप आप बारा जनपत में हैं, वो दस जनपत में हैं, दो बंगलों का फरक है, लेकिन वो फरक इतना बड़ा हो गया, दाउल गांधी से बात मुलाकात होती रहती है आपकी? आप परलिमेंट में होती है, जरूर। परलिमेंट में होती है, आचा, क्योंकि वो आपकी फिल्म के प्रीमियर में भी आये थे, हिम्मत ही उनकी, अरे वाँ, यह आप अपनी फिल्म को लेके तो खुद से आप जब तक honest है, आप public honestly face कर सकते हैं What do you think about Rahul Gandhi, as a politician? Well, I am no one to comment, to be very honest. मैं और मैं यह कोई बहुत politically correct होगे, मैं बयान नहीं देना चाह रहा हूँ क्योंकि वेक्तिकर तोर पर पडोसी होने के बावजूद, यह पडोसी वैसे नहीं ना कि आप कहाँ चाय बनी है तो दो कब विजवाद हो या चीनी खतम होगी है तो देदू, वह वाला वैसा पडोसी का रिष्टा नहीं रहा वेक्तिकर तोर पर मैं उतने उससे नहीं जानता, सारुज में जीवन में उनको जितना देखा है, मैनत प्रयास मुझे कम जादा हर एक परिस्तिती में मुझे लगा, कई बार मुझे लगा कि अरे नहीं यहां पर थोड़ा और करना चाहिए, कई बार मुझे लगा क्यों थो लोग कहते हैं कि चिराग भविष्व की संभावनाय जिंदा रहें इसलिए अपने राजनितिक प्रतिद्वन्तियों पर तीखे हमले नहीं करते हैं, आज की तारीक में भी अगर आप खेह रहे हैं कि मैं तीखे हमले नहीं करता तो यह मेरे लिगा कुछी जा रही है, नहीं पर मैंने टिपनिया मैंने जरूर की हैं गाहे बगाहे, नीतिकत विशु जब जब विशु में को लगे हैं कि नहीं यह सही है, यह गलत है, वेक्तिकत तोर पर मैंने कभी किसी पर कोई टिपनी नहीं की, यूपीय में रहते हैं वक्त भी, जहां पर हम लोग को लगा कि नही थे पॉलिटीशन बन गए, वो क्रिकेटर बनना चाहते थे पॉलिटीशन बन गए, दोनों की एक जैसी बिडमना है रहे हैं, हाँ, और दोनों लोग बड़े पॉलिटिकल फैमिली से आते हैं, तेजस्तु यादा उससे बात मुलाकात होती है? बहुत जादा नहीं, मतलब वह कोई चट पे, दिवाली पे, इस तरीके की मुलाकात है, कोई वैसा नहीं है, फास डायर की वाई क्या चल रहा है? बच्पन में जरूर हुई, उस वक मुझे नहीं पता कि उस वक उनको कितना याद है, और मुझे भी बहुत फेड़िट से वो विज्वल्स हैं मेरे दिमाग क्योंकि हाँ, हकीकत यह है कि पिता जी और लालू जी अच्छे दोस्त रहे हैं, बेक्तिकत संबन अभी भी सबके साथ अच्छे हैं, कोई वैसा नहीं है, तो उस वक घर एक दूसरे के घर पे आना जाना जाना जादा होता था, तो उस वक के विज्वल्स जरूर हैं जस्वी यादव मुख्यमंत्री, चिराग पासवान उप मुख्यमंत्री, क्या इस तरह की कोई संभावना हो सकती है भविश में? मुझे आपी से ही सुनने को मिल रही है संभावना है, मैं तो जो सुनके आया है, मैंने पूछ ले, क्यो अफवाहों पर कांद है, जो उसके पार्टी बता जा रहा है, उनसे ही पूछ ले, मैं तो आप यकीन नहीं मानेंगे, सुरा भाई, रोज एक नई अफवाह सुबह उटके सुनता हूँ, और सोचता हूँ, अच्छा, यह कहां से आई होगी, रोज एक नए पर्मुनिटेशन, कॉम्बिनेशन, मैं अपने बार कोई भी पार्टी, राजनितिक पार्टी नेता और उस नेता की नियत से जानी जाती है, पार्टी के जब जब नेत्रतों बदले हैं, पार्टी की कारेशेलियां बदली हैं, और यह शुरू से लेकर अभी तक देख लीजए, आप नहरू जी के जमाने से देख लीजए, उस सी पार्टी रहेगी नहीं रहेगी किसका विले होगा किसका किसकी तूट होगी किसी को नहीं बता तो भविशे की संभावनाओं पे कोई टिपनी नहीं पर मौझूदा परिस्तिति के जहां तक आप बात कर रहे हैं लोग जन्शक्ति पार्टी एंड ये गड़बंधन का हिस् सोच आज की तारिक में ज़रुवत नहीं है जरूर्ट नहीं है अगर इतना ध्यान दूं तब मैं टिपनी करूं आप बिहार की राजनीती में सबसे हमेरा हो भी हार के निता है मुझे किसी दूसरे को नीचा दिखाकर या दूसरे की खामीयों को जागर करकर अपने आपको ताकतवर नहीं करना अपने आपको बड़ा नहीं करना है मुझे पहले अपनी कमजोरियों पर काम करना है और वो काफी है जिस पर मैं काम कर रहा हूँ तो मेरा पूरा ध्यान अपनी कमजोरियों को सुधार कर अपने आपको परिपक करने पर है बाकी सामने वाला अपने भविशे का अपने नसीब का खु़ जिम्मेदार है आल राइट चलिए तो आखरी में लजेपी की कमजोरियों पर और चुकि कमजोरियों में ही संभावनाय और बहतर भविशे भी छिपा होता है उन पर बात कर लेते हैं आप राष्ट्री अध्यक्षे आपको लगता है कि पार्टी का जिस तरह से विस्तार होना चाहिए था बीस वर्षों में वो हो पाया है या बहुत कमिया रहे हैं क्योंकि लोग सभा में हम प्रदर्शन देखते हैं 14 और 19 में बहुत अच्छा रहा आप 14 में 7 सीटें जीते 19 में तो आपका 100% स्ट्राइक रेट रहा और विधान सभा में जब हम देखते हैं तब LGP की परफॉर्मेंस एक 2005 का पहला चुनाओ छोड़ दें तो बहुत खराब रही है तो ये द्वैद कैसे पार्टेंगे चिराग भाई ये ही सीखने वाली चीज़ है और इसी बात को बैट कर मैं पार्टी और पार्टी के नेताओं कारे करता हूं के साथ मैं चर्चा भी करता हूं कि हमने लोग जन्शक्ती पार्टी ने अपनी ही ताकत को बहुत सी बार अंडरेस्टिमेट किया हमारे पास एक ऐसा नेता है आदनिय राम्यला स्पास्वांजी के नाम पर जिसको प्रदेश में ही यही नहीं, देश में ही नहीं दुनिया में किसी पहचान की ज़ुरूद नहीं है एक ऐसा नेता जिसका नाम एक बार नहीं दो दो बार Guinness Book of World Record में दर्ज हो एक ऐसा विक्तित हो जो एक्रोस आप जम्मू कश्मी से लेकर कन्या कुमारी तक चले जाए पुर्वतर से लेकर रन ओफ कश्स तक आप चले जाएए कहीं पर भी उनके नाम को पहचान की जरूरत नहीं है इतना बड़ा नाम होने के बावजूद पार्टी की नियत साफ होने के बावजूद नीती साफ होने के बावजूद क्या कारण है कि हम लोग अपने आपको अंडर एस्टिमेट करते ह और हम लोग अपने आपको सोचते हैं कि भाई आ बिना गडबंदन के या बिना उसके पार्टी हमारी चोटी है पार्टी चोटी है जबकि हकीकत है कि विदान्स क्योंकि और इस बात का जिक्र मैसले भी कर रहा हूं क्योंकि कुछ दिनों से कुछ नेताओं द्वारा ये टि कर लिया कुछ नहीं 2010 देख लिजे क्या कर लिया कुछ नहीं जो लोग ये बाते कहते हैं मैं उनको बस एक बार याद दिलाना चाहता हूं 2005 पहली बार जब लोग जन्शक्ती पार्टी अकेले निकली तो हमने वो कर दिखाया जो हम लोग गडबंदन में भी शायर नहीं कर तो लोग जन्शक्ती पार्टी में ताकत कोई सोचे कि कम है या संगठन की शमता वो नहीं है ये शाय सामने वाला अपने आपको किसी गलत फहमी में रख रहा होगा हाँ इतना जरूर है कि हम लोग जिस गडबंदन में केंदर में रहे हैं आप अंतो गडबाद चार सांसद पांस सांसद छे सांसद हैं तो आप किसी ना किसी अलाइंस में तो रहेंगे और वो संजोग हमेशा ऐसा रहा है कि केंदर में जो हम लोग का अलाइंस रहा वो सत्ताधरी अलाइंस रहा तो बिहार में भी वही अलाइंस हम लोग आगे चलता रहा तो अगर हम लोग बिहार म के तोर पर और मैं इसको बढ़ा चड़ा कर नहीं बोल रहा हूं, लोग जन शक्ती पार्टी से ज़्यादा मजबूत आज की तारीक में जमीनी तोर पर कोई और पार्टी नहीं है। बूस्तर पर पिछले पांस साल में पार्टी ने जो काम किया बूस्तर पर जो हमारे कारे करता आज की तारीक में तयार हुए मैं दावे के साथ कह रहा हूँ और अगर आप चुनाओ की भी अगर आप बात करें मुझे लगता लोगजन शक्ती पार्टी ही आज की तारीक में एक पार्टी है और यह सब वही अपनी कमजोरियों को ही सुन सुन कर और अपनी क्रिटिसिजम को सुन सुन कर ही मैंने इन तमाम चीजों को दुरूस किया तोई मुझे वो भी दोर याद है जब लोग जन्शक्ती पार्टी के बारे में कहा जाता था कि अपने पहलवान पहले दिखाएं कितने पहलवान है इनके पास सुनाव लड़ने के लिए आज मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि भाईया 243 है मेरे पास हमारी उसकी भी तयारी है कहीं उसमें भी कोई कमी नहीं है 233 सीटों पर भी लडने की तयारी है अगर जरुवत पड़ी तो भाई इसकी तयारी को सिर्फ चुनाव लडने के लिए क्यों देखा जाताओ मुझे ये भी नहीं समझ हागा जदियू का वोट ले लूँ और बनले में क्या दू उनको कुछ नहीं तो क्या मतलब गडबंधन का? तो मेरा संगडन कम से कम इतना तो हो कि भारती जन्ता पार्टी के प्रत्याशियों को भी इस बात की उमीद हो, इस बात का विश्वास हो कि नहीं, मेरी विधान सवा में लोच्पा का भी कैडर है, ये लोग जीत दिलाएंगे, तो उस पे तो मेहनत करनी है चाहिए न, उसमें आपने एक शब्द का जिक्र किया, बड़ा दिल्चस्प शब्द है, ये बिहार की सियासत के संदर में, पहलवान, दोजार पांच में जब खुब सारे विधायक चुने जाते हैं, तो उसमें कथित बाहुबली भी होते हैं, मुझे नहीं पता ये शब्द चलन में क्यों है मैं कहूंगा ऐसे लोग जो सब पार्टियों में हैं, जिनका गंभीर आपराधिक इत्यास है, अब ये अभी यूपी में विकास दुबे एंकाउंटर हुआ, गंभीर आपराधिक इत्यास, अलग-अलग पार्टियों में सक्री रहा, आपको लगता है कि ये बिहार की शाब अद्दीन, पपो यादा अबरी हो गए हैं, वो सक्री हैं, इस सारे लोग हैं, मतलब ये इसको तमगे की तरह क्यों बहुत सारे लोग वहाँ पर लेकर घूमते हैं कि ये ये वाले सरकार हैं, ये वाले सरकार हैं, इन पर इतने मुकदमे हैं, इन पर इतने मुकदमे ह होना चाहिए, मेरा वेक्तिकर तोर पर ये मानना है, कहावत है कि हर सादू का एक अपना इतिहास होता है, आज की तारीक में और भविश्य में को लेकर एक इंडिविज्वल की क्या सोच है, मैं उसके साथ सहमत हूँ, मैं इस बात के साथ भी सहमत हूँ कि दागी लोगों को र राजनिती का हिस्सा नहीं होना चाहिए, और अपनी पार्टी की तरफ से कम से कम मैं दावे के साथ इस बात को कह सकता हूँ कि हमारा कोई भी जन प्रती निदी, खेर इतिहास में रहा हो रहा हो, वो भी मतलब वो भी एक मावड़न्ट है, पर अगर वरतमान में भी, अगर क कोई ऐसी घटना में पाया जाता है, या किसी के उपर कोई इस तरीके के आरोप लगते हैं, चराग पास्वन को एक मिनट का समय नहीं लगेगा, उसको पदमुक करने के लिए, कि भाई पहले, अगर आपको लगता है कि आप सही है, आप गलत नहीं है, आप नियाले साथ वर नवादा एक लोगसभा सीट है, वहां से आपकी पार्टी के सांसद हैं, उनको सांसदी का टिकट मिला, इसके पीछे थियोरी बताई जाती है कि आपके कटबंदन सही होगी, जिनसे आपकी बात नहीं हो रही कई महीनों से, नीतीश कुमार, उन्होंने ये कह दिया था कि मै बाहुबलियों के प्रचार में नहीं आऊंगा, इसलिए वो पॉलिटिकल रीशफलिंग के तहट उनके भाई को टिकट दे दिया गया, सूरजबान के, तो सूरजबान जी तो 2004 के बाद वो कहां चुनाओ लड़े हैं, पिशली बाद भी वो थोड़ी चुनाओ लड़े था उनकी पतनी लड़ी थी, तो इस बार पतनी की जगह भाई को दे दिया गए को कूंकि निती इश कुमार राजी नहीं थे, यह सत्य है, बिल्कुल भी नहीं तो वो पतनी की जगे भाई को टिकेट कर दिया है मुझे नहीं पता कि ये रियूमर में कहां से है लोग जन्शक्ती पार्टी ने हमेशा हम लोग का एक अपना संसदिय बोर्ड है पार्टी से कौन चुनाओ लड़ेगा नहीं लड़ेगा मुझे किसी और के दखल की जरुवत नहीं है पार्टी का संसदिय बोर्ड पूरी तरीके से सक्षम है इस बात का निर्णे लेने के लिए कि पार्टी हित में और प्रदेश के हित में क्या सही है और उसी के अधार पर हम लोग ने फैसला लिया इस बार भी चंदन वहां से चुनाओ लड़े मुझे खुशी है कि युवा है वो भी उसी तरीके की एक नई उर्जा से लबा लेत हैं एकदम चार्जट अफ हैं लोग कहते हैं उनके पीछे भी वो वर्चस वाली राजनी थी चीнять चीज़ और प्लाने के परिवार से आते हैं जिसे मेरे वाले मैं कहा जाता है कि मैं इस परिवार से आता हूँ रामविलाज जी के लिए कभी दबंग शेतार शित्माल के किया गया है रामविलाज जी की उपर कोई इस तरह के आपराधिक मुकद में नहीं है तो ये तुलना तो मैं सहमत नहीं हूँ नहीं मैं परिवारबाद की बात कर रहा हूँ सामने वाले कहने वाले को मौका चाहिए होता है अगर आप ने कहा ना कि मुझे समय नहीं लगेगा किसी भी सूरजभान जी की भी अगर आप बात कर रहे हैं गुमाफिरा कि अगर हम लोग सीधा आप अगर वही पहले जा रहे हैं क्या वगर आप उन्हीं का या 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 से बहुत सारे जी हैं अलग-अलग पार्टियों में जो बिहार का सत्य बन चुके हैं अगर आप उनकी बात कर रहे हैं जब से वो लोग जिन शक्ती पार्टियों का हिस्सा बने उस दिन से लेकर आज तक कोई एक ऐसी घटना या कोई एक ऐसा असमाजिक कारे या कृति उनके द्वारा की गई हो जिसको आप मेरे सामने रख दें तो आप जो कहेंगे मैं मानने को तंयार ने जैसे मैंने कहा कि हर किसी के एक अपना इत्यास होता है और मैं कोई नहीं उनको इत्यास के तौर पर जज़ करने की लिए मुझे नहीं पता कि किस परिपेक्ष में कौन सा रोप उनके ओपर लगाया गिया या क्या सही है क्या गलत है और ये benefit of doubt मैं हर किसी को दूँगा पर हाँ आज अगर मौजूदा सांसद या विधायक या पार्टी का बड़ा पदादिकारी होते हैं वे अगर आपसे कोई चुक होती है गलती होती है या प्राध होता है तो उसको पार्टी बरदाश नहीं करेगी इस बात को भी लेकर में उतना क्लिए जाए एक चुकि ये इस अनफॉर्चनेट बट इस ट्रू कि आपको बहुत सारी arithmetic देखनी होती है कास्ट arithmetic, issues वगएरा वगएरा लजेपी पर जो neutral observers हैं वो ये कहते हैं कि लजेपी के plank में एक जो गलबड़ी रही अब तक वो ये रही है कि वो एक strong OBC leadership develop नहीं कर पाए है आपको ये कमी लगती है बतौरत ध्यक्ष अब जैसा आपने कहा कि unfortunate है अब मुझे भी इसी बात का दुख तोख है जरूर होता है कि जिस वेक्ती ने मंडल कमिशन को लागू करवाया उसकी party को अगर project करने की जरूरत पड़े अपना समर्पन दिखाने लिए कि पिछड़ा वर के साथ या आती पिछड़ा वर के साथ आपका आपका कितनी आपके कितने विचार जुड़े हुए हैं उसके लिए भी project करने की अगर जरूरत पड़े तो मैं उसको भी मौच्छत नहीं मानता मुझे लगता है कि आपके कारे आपकी नीती समय समय पर उठाए गए आपके द्वारा कदम अपने में इस बात को प्रमोट करते हैं उस point of view से एक political messaging के point of view से जब तक आप सीमित उसमें रहेंगे तब तक नहीं संभव है कि आप हर किसी का प्रतिनिदित हो उस प्रमुक्ता से आप कर पाएं मैं चुनाव लड़ने के परिपेश की बात कर रहा हूँ अगर लोग जिन्शक्ती पार्टी सिर्फ साथ लोग सवा सीरो पर चुनाव लड़ती है इसलिए मैं चाहता हूँ कि पार्टी का विस्तार हो संगठन का विस्तार हो आने वाले समय में विलिश्योच तकि आप औरों को भी एकुमडेट कर पाएं कि जितना युवा रेप्रेजेंटेशन मैं देना चाहता हूँ मैं नहीं दे पाता या जितना महिला रेप्रेजेंटेशन मैं देना चाहता हूँ मैं नहीं दे पाता मुझे संदोश इस बात का है कि भले छे साथ सीटों पर हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं पर्टी का विस्तार हो ताकि जादा से जादा वंचत वर्क से आने वाले लोग का प्रतिन दे तो सक्रियत और पर पर पाटी कर पाए पाटी के भीतर तो अम लोग जरू करते हैं बड़ प्रमुक्ता से फेसे सामने दिखें वो भी शाइद करना जरूरी है अच्छा एक टर्म है जो आपके कंटेक्स्ट में बार बार जिसका जिक्र किया जाता है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट जी क्या है ये जिराब भाई ये सोच है पाटी की और मेरे लिए ये सोच ही नहीं है मेरा इससे बहुत एक इमोशनल लगाव है बिहार फर्स बिहारी फर्स इट्स baby to me और यह सोच आज की नहीं यह तब से है जब से मैंने हो समाला या बिहार को मैं समझने लगा या मुझे पता चला कि मैं बिहारी हूँ और दूसरे प्रदेशों में एक बिहारी के आनुभव को मैंने महसूस किया दिल्ली में मैं पला बड़ा बंबई में मैंने काम किया और मेरा एक अपना आनुभव रहा पासवान जी का सुपतर होने का अनुभव तो टोटली अलग बड़े एक बिहारी होने का एक मेरा अपना अनुभव रहा और दूसरे अपने साथी जो बिहार से आते हैं उनके अनुभवों को देखकर ये बिहार फर्स बिहारी फर्स की सोच महां से शुरू ही उस वक्त से मैं को ऐसास होने लगा दिल्ली बंबई में रहने के बाद की आज भी दूसरे प्रदेशों में बिहारीों को अपमानित किया जाता है बिहारी शब्त को गाली बना दिया गया था मुंबई का मेरा अनुभव है मैंने कई बार मैंने देखा कि कि किसी को अगर सामने वाले को बेज़त करना या अपमानित का है ए बिहारी, बिहारी शब्द को अब माने, मेरी पहचान है भई बिहारी, मैं बिहारी हूँ, मैं गर्व से कहता हूँ, मैं हर मन्ज से मैं गर्व से कहता हूँ, ये बिहार का खोया हुआ सम्मान, गौरव, ये वापस लाना है, और ये पता नहीं कैसे खो गया, कहां चला गया, नालंदा यूनिवर्सिटी पर हम लोग गर्व करते हैं सबसे जदा I.S. I.P.S. आफिसर्स हमारा प्रदेश देता है ब्रेन में सबसे जदा हम लोग ब्रेनी हम लोग माने जाते हैं मेहनत में सबसे जदा लेबर करने वाले हम लोग माने जाते हैं क्यों बिहार आस तक बाकी बनिस्पत राजयों के आप हंधुस्तान देखें एक साथ पूरा देश अज़ाद हुआ ऐसा थोड़ी कि कोई राजय पहले अज़ाद हो गये तो क्यों दिल्ली बंबई बिहार में इतना फरक हो गया कि जहां दिल्ली बंबई चम-चमाते शहर बन कि किस तरीके से मेरे आंधन में चापकल कर जाए ये आपकी उपलब्धियों में से होगी क्यों सत्तर सालों में चीज़े नहीं हो पाई जब बाकी प्रदेशों में हो गया क्यों आज भी बिहार के लोगों को ही दूसरे प्रदेश जाना पड़ता है भाई मैंने आस तक अभी नहीं सुना कि कोई बंबई का लड़का बिहार आता हो सिक्षा के लिए क्या कोई दिल्ली का लड़का बिहार जाता हो रोजगार के लिए सिर्फ हम बिहारियों को ही दूसरे प्रदेश क्यों जाना पड़ता है सिक्षा के लिए रोजगार के लिए स्वा सेवाओं के लिए मेरे पास यहां कितने लोग आते हैं कि एमस में हमको रिकमेंट कर दीजए मैं एमस में मैं देखता हूँ दिनों दिन तक बुड़े बुज़र लाइन लगा कर खड़े रहते हैं डॉक्टर से मिलने के लिए भाई अगर दिल्ली में ये वेवस्ता बनी तो बिहार में क्यों नहीं बन पाई वहां पर क्या ऐसी कमी हो गई क्या ऐसी चूक हो गई और हुई होगी तबी कारण ऐसे हैं आज अगर बिहार अभी भी पिछड़े राज्यों में माना जाता है तो गलतियां तो हुई होंगी ना और जब तक उनको चिनित नहीं करेंगे तो हम आगे बढ़ी नहीं सकते तो तमाम उन चीजों को चिनित करकर बिहार फर्स बिहारी फर्स मैं सिर्फ कहने के लिए नहीं कहता कि भीया बिहार को सबसे विक्सित राज़े बनाना है मैं रोड मैप के मिबात करता हूँ मैं आलोशना नहीं कर रहा हूँ किसी सरकार की, किसी मुक्ए मंत्री की मैं भई सुजहाब दे रहा हूँ कि नीति इश्कुमार जी के समर्थक नाराज ना हो चिराग ने क्लियर कर दिया बिलकुल नाराज नाराज नहीं है और मैं इमानदारी से मैं बोल रहा हूँ क्या है रोड मैप अगर जैसे कई नوجवान कहते हैं ये जो आप जिस जायज आक्रोश की बात कर रहे हैं चिराग ये है कि क्यों नहीं बिहार आगे पर पहरा जब बिहार के लोग इतने प्रतिवाशाली हैं तो इसको लेकर आपका क्या रोड मैप है किन चीजों पर आपको सबसे जादा लगता है कि फिलाल फोकस किया जाना चाहिए भाई सबसे पहले तो बेसिक इंफ्रस्ट्रक्शर और मुझे नहीं लगता कि ये कोई एक दिशा का रोड मैप होगा हम पंच मुखी जब तक हम लोग कारें नहीं करेंगे सारे विकल्पो पर एक साथ जब तक हम लोग काम नहीं करेंगे डारेक्शन्स में एक साथ हम लोग काम नहीं करेंगे और जिसमें मैत्वपूर्पूर्ण चीजों को प्रियरिटाइज करना होगा जिसमें basic infrastructure, health facilities और education इन तीन चीजों को हम लोग को प्राफ्मिक्ता देनी होगी जब मैं basic infrastructure की बात करता हूँ जहां एक तरह बहतक सड़के, बिजली, पानी जो की अभी तक हो जाना चाहिए था क्यों नहीं वाप पता नहीं जहां मैं उनको इंटाइक करने की बात करता हूँ तो वहीं job opportunities create करने की बात करता हूँ मुझे नहीं समझ में आता कि जब विबिन और राजों में उत्तर प्रदेश हो, मद्यप्रदेश हो, गुजरात हो जब मैं summits देखता हूँ invite किया जाता है investors को कि आप आएं, आप हमारे राजों में आप invest करें हम आपको one window solution देंगे तमाम तरीके की permissions को grant करने का हम लोग वो ease of working हमारे प्रदेश में क्यों नहीं दे रहे हैं ताकि दूसरे निवेशक, दूसरे प्रदेशों से MNCs दूसरे देशों से आएं और हमारे राजों में निवेश करें मैं क्यों नहीं देखता MNCs को वहाँ पर develop होते वे कहां हम लोग कमी कर रहे हैं वहाँ पर अगर वो किसी दूसरे राजों में जा रही है तो वह हमारे राजों में क्यों नहीं आ रही इसका एक बहुत छोड़ा सा उधारे ने एक बार मैं ही समझ में आया और वहाँ पर किसानों की बहतरी के साथ-साथ नहीं job opportunities भी वहाँ पर create हुई हमारा agro pro state है हमारा क्रिशी पर हम लोग पूरी तरीके से और बड़े तरीके से हम लोग अधारत है पर उसके साथ-साथ हम लोग IT sectors क्यों नहीं वहाँ पर खोल सकते हैं नहीं factories हम लोग वहाँ पर क्यों नहीं लगा सकते हैं और चिंता बढ़ जाती है कि नहीं factories तो चले फिर भी एक दूर की कौड़ी अगर आपको लगती है मौजूदा मिले जो बिहार में बंद हैं क्यों नहीं हम लोग उस पे एक research team हम लोग बनाते हैं क्यों नहीं उसको financially उस project को कैसे viable किया जा सकते हैं उसके ओपर हम लोग research करें वो कारखाने तो वैसे ही बन पड़े हैं जगह आपकी बरवाद हो रही है वो अलग वो infrastructure आपका unutilized जा रहा है सालों से वो अलग क्यों नहीं उसके ओपर research team काम करती है कि इसको financially और दिमाग की कमी थोड़ी है दुनिया भर के brainy लोग है आप उनको opportunity दो दीजिए आप उन मिलो को आप शुरू करवाई है नए job sectors आपकेट कीजे educational जब नालंदा university जब उस वक हम लोग गर्व कर सकते हैं तो आज क्यों मेरे बच्चों को कोटा जाना पड़ता है पढ़ने के लिए क्यों पढ़ना में वो पढ़ाई नहीं कर रहा है क्यों दूसरे राज्यों में वो जा रहे हैं better education के लिए कितनी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हम लोग को काम करने की जरुवत है सिर्फ कहने से बिहार विक्सित हो जाएगा इस वर्क ले ये योजना, मुसल्मानों के ये ये योजना इससे नहीं होने वाला है जब तक आप root cause पे नहीं जाएंगे सिर्फ social engineering ही करते रहेंगे तो बिहार जैसे था आज भी वैसे ही रहेगा और कल भी वैसे ही रहेगा कुछ नहीं बदलने वाला है इसके लिए हम लोग को आप 15 साल के बाद भी अगर आज भी अगर हम लोग को ज़रुवत परती है विशेश राज के दरजे के मांग की जिसका मैं पूरी तरीके से समर्तन करता हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि बिहार के आर्फिक हालात सुद्रे नहीं हैं पर क्यों नहीं सुद्रे राजस को क्यों नहीं बढ़ता हमारे प्रदेश का क्यों नहीं हम लोग उस दिशा में हम लोग काम करते कि हम नए रविन्यूस हम लोग जनरेट करें religious tourism एक इतना बड़ा unexplored sector है हमारे प्रदेश का जिस पर हम लोग काम क्यों नहीं करते है गया कब बना कर हम लोग संतुष्टो कर बैठ गया है जबकि आज गया में कम से कम 10 गुना opportunities हैं उसी को और बैठर करने की world class city हम गया को बना सकते है बड़े बड़े इंड़नाश्टन celebrities गया आते हैं अंतराश्टिय टूरिस्ट इतने आते हैं और ये तो सिफ एक जिला है मैं अपने लोग सबा की बात करता हूँ लचवार भगवान महावीर की जनमस तली कितने ऐसे निवेशक हैं जो कि विदेशों में रहते हैं जो कि बड़े बड़े रकम निवेश करने हैं बस उनको सिफ एक sense of security चाहिए क्यों नहीं दे पाते हैं हम लोग sense of security वो कहते हैं कि भाया पढ़ना एरपूर्ट तक तो मैं उतर जाऊंगा उसके बाद जो मेरी दुर्दशा होनी है लश्वार पहुँचने तक उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा सही बात है उनकी चिंता हैं मी तो क्यों नहीं हम लोग sense of security देते हैं ये चिराग आप जो भी चिंता है हम लोग आयोदिया के हम लोग बात कर रहे हैं क्रिलिजियस टूरिजम के तोर पर उस जगह को हम लोग इतना खुद सब्सक्राइब बहुत संभाव नाए है संभाव नाए तो बहुत संभाव नाए है जब हम चुनाओं में जाते हैं तब देखते हैं कि रब मक्के की इतनी शांदार फसल जिसको आज सुपर फूड कहके बेचा जाता है भाई मैं बच्पन से देखता हूँ वाज़िपूर के केले हमारे घर पर आते हैं क्यों नहीं हम लोग एक फूड परसेसिंग यूनिट वहाँ पर लगवाते हैं कि वहाँ पर भई है जहाँ पर केले होगे हैं जो नहीं पर पर उसमें टबसे जाएं और वहाँ पर जब उसके चिप्स बनके जब विदेशों में जाएं या चलो विदेश नहीं बहुत दूर का सोच लिया डॉमस्टिक मार्टर भी बहुत बड़ा है यह पर यह सोच रखनी होगी इसको आपको विजन में अपने लाना होगा और एक बात और मैं जरूर प्रमुक्ता से कहना चाहूँ और आपके इस मादम से क्योंकि मुझे पता है कि आपके इस मादम से दूर तक यह बाते जाती हैं इलेक्शन कमिशन से भी मैं इस बात का आगरा करूँगा गोशना पत्र को मेंडिटरी किया जाए जो राजनितिक दल समय पलत गोशना पत्र नहीं लाए उसको चुनाओं नहीं लड़ने दिया जाए लोग आपके विजन को जने आपकी सोच को जाने की कल को अगर ये राजनितिक दला रहा है तो ये मेरे लिए क्या लेकर आ रहा है खोशना पत्र के अभाव में सौरब भाई आप देखेंगे चुनाओ आते आते तक मुद्दे सिमित होके होके रह जाते हिंदू मुसल्मान पर अगड़ा पिछड़ा पर जबकी हकीकत में चुनाओ होना चाहिए प्रोजगार पर हकीकत में चुनाओ होना चाहिए बच्चों के भविश्य पर इंफ्रास्ट्रक्शर पर राजसों को बढ़ाने को लेकर कि कैसे आने वाले समय में बिहार आत्म निर्वर बने तेश आत्म निर्वर तभी बनेगा जब एक एक राज्य बनेंगे एक आखरी सवाल नेता जी घेरे में आपने बहुत सारी चीजों का जिक्र किया मेरे दर्शक बहुत चतुर सुजान है वो बिट्वीन अलाइंस पढ़ना भी जानते हैं समझना भी क्या चिराग पासवान बिहार के मुक्य मंत्री के पद की महत्वा कांक्शा रखते हैं ताकि इस एजंडे को लागू कर सकें इस एजंडे को लागू कर सकें उसके लिए मैं फिलहाल जिस एलाइंस में हूँ सबसे बड़ा मेरा संगर्श उसी बात को लेकर है कि एक साजा नियुनितम कारिकरम तो कम से कम ज़रू बनना चाहिए अब भाई मैं इस बात को मैं इमानदारी से मैं मानता हूँ मेरी पार्टी की अपनी नीती है मेरी पार्टी के अपने एजंडे है मेरी पार्टी के अपने मुद्दे हैं उसको अगर एक सरकार में आज की तारीक में इसलिए मैं बोलता हूँ कि मैं सरकार का हिस्सा नहीं हूँ पहली बात तो ये ही कि हमारा कोई विधायक सरकार में मंत्री नहीं है और दूसी बात ये भी है कि मेरा तो कोई अजेंडा ही नहीं है सरकार में और आज की तारी में तो खेर सरकार जिस एजेंडे पर काम कर रही है वो तो मौझूदा वर्तमान इंडिये सरकार का भी एजेंडा नहीं है पर बहराल आने वाली 2019 में नितीश कुमार अपनी डफली अपना राग आपके हिसाब से अलाप रहे हैं तो लजेपी और बीजेपी इस पर अब्जेक्शन क्यों नहीं कर रही है मैं अपनी पार्टी की तरफ से भाई मैं बोल सकता हूँ जो मैं बोलता रहा हूँ मेरे लिए मेरी पार्टी के मुद्धे हमेशा से महत्वपून रहे हैं और 2019 में पुना जब इंडिये की सरकार बने तो उसमें लोग जिन शक्ती पार्टी के मेरे बिहार फर्स बिहारी फर्स मैंने महनत की है मैं जिला जिला गया हूँ मैंने एक एक विधान सब भाई एक एक बूत की समस्या मेरे पास है कोई आप बिहार का बूत पूछ लीजे कि यहां इस बूत की सबसे बड़ी समस्या क्या है भले सिवो एक सड़क को बनाने को ले करो भले सिवो एक बांध को ले करो भले सिवो एक वो कैनाल की सफाई को ले करो हर एक समस्या मेरे पास है तो कल को सरकार में आने के बाद अगर मैं उसका निवारन ही नहीं कर पाऊं। कल को सरकार बनने के बाद पुना समवाध हींता हो जाए। मेरी बातों को सुना ही नहीं जाए। मेरे पत्रों का जवाब ही नहीं आए। मेरे फोन कॉल रिडर नहीं नहीं हो महिनों महिनों तक मुख्यमंत्री से मेरी मुलाकात यह नहीं हो तो मैं तो मैं से राम करूँ जैसे नितीश कुमार ने जो सुलूक उपेंद्र कुश्वाहा और RLSP के साथ किया वो चाहते हैं कि वो आपको इतना अगेंस दा वॉल पुष कर दें कि आप खुदी कटबंदन छोड़ कर चले जाएं मुख्यमंत्री जी से बाचीत हो तो जरू पूछे का एक बार आपको क्या लगता नहीं पता भाई मैं नहीं समझ पा रहा हूं इन सब चीजों को मुझे तो समझ में नहीं आता ना कि समभाध हिंदा का खारण क्या और आपकी जो सायोगी दल है बीजेपी वो इन चिंताओं पर आप लोगों को कोई आश्वासन दे पाती है प्रदेश या देश किस तर पर नहीं और किसी की एक सीमी भूमिका होती है भारतिय जंता पाटी की भी भूमिका की मजबूरियों को मैं समझता हूं एक बात मैं ज शिकायत नहीं है एक परसेंट क्या मतलब अगर आप अंग देने की बात करेंगे मैं कहता हूं कि मैं गणित में अच्छा हूं बट मैं थोड़ा सा अपना गणित बेगार कर सौ में से 110 भी मैं देने को मैं तयार हूं जिस तरीके से प्रदान मंत्री जो और ग्रह मंत्री जी और बिहारी होने के नाते मेरे मुख्य मंत्री जी से शिकायते भी होंगी सवाल भी होंगे और समर्थन भी होगा जरूरत पड़ेगी तो मूल सवाल पर फिर लोटता हूं चिराग क्या चिराग पासवान बिहार के मुख्यमंत्री का पद सम्हालने की महत्वा कांख्षा रखते हैं ताकि अपना एजेंडा पूरा कर सकें मैं तो कांख्षा शब्द अगर आप जोड़ेंगे तो मैं नहीं रखता हूं चलिए मौका मिलेगा तो बनेंगे पर क्यों नहीं बनेगा अगर मेरे पास एक नीती है नियत है और मैं समझता हूं कि मुझसे बहतर मैं अगर उस डिसीजन मेकिंग जगा पर हूँ तो जिस हो रहा है कोई आगे निकलता है कोई पीछे रह जाता है पीछे तो मैं नहीं रहूंगा इस बात को कि राम विलाज जी ने एक बार कहा था नब्बे के दशक में जब लालू के नित्रत को चुनौती मिल रही थी चंशेखर जी को गए अभी एक डियोड बरस ही हुआ था और राम सुंदरदास के नित्रत को लेकि अदावत रही थी तब राम विलाज जी ने कहा था कि भाई मैं तो केंदर में मंत्री रहा हूँ अब मैं हाथी की सवारी छोड़कर घोड़े की सवारी नहीं करूँगा मतलब मुझे पटना की राजनीती नहीं करनी पर चिराग के लि उनको अपमानित किया जाता है या दिल्ली में मैं गाहे ब Gाहे नहीं सुनता कि भही आ उख बिहारी है ये सारे अगर मेरे अनुभव नहीं होते तो विहारी फास की सोच भी नहीं आती तो मेरे लिए बिहार हमेंशा नमबर वन प्रैयरिटी रहा है अज एक ऐसा पॉलिटि हो रही है उनसे और यह तो मैं कहने ही लगा था कि यह संभावना वास्तविक्ता से कितनी दूर है इसको आप भी अच्छी तरीके से जानते हैं जहां संभाद ही नहीं हो रहा है तो हाँ कैबिनेट में मतरी भाई मैं करूं नितीश जी करें कोई भी करें बस बिहार के विकास क की बात करेगा चिराग पास्वान लोग जन्शक्ती पार्टी मजबूती से उसके साथ खड़ी होगी नेता जी घेरे में चिराग पास्वान लजेपी के राश्ट्री अध्यक्ष बच्पन जवानी पढ़ाई करियर सियासत सब सवालों के जवाब देते हुए बिहार में ज उत्तर प्रदेश का हूँ लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार का संबंध वैसा है जैसा मा और मौसी का होता है सबसे घनिष्ट संबंध है सांस्कृतिक रूप से भी और विकास की चिन्ताओं के नजरिये से भी और हमारा तो नाम ललन टॉप है तो हम लोग उपर एक ठप स्वास्त को लेकर हम लगातार देख रहे हैं कोविट के दौर में अस्पतालों का क्या हाल है सिख्षा को लेकर जो हाल है इन बुनियादी चिन्ताओं का समाधान मिले सियासत लोगतंत्र आंदोलन जैसे भी मिले इस पूरे गिवन टाइम और कंटेक्स्ट में चिराक वास् से हमें मुखा मुखा म करना चाहिए बाचीत करनी चाहिए इसकी बारे में भी आप अपनी राय दे सकते हैं राय देते वक्ति यह याद रखें कि उन्हीं नेताओं का नाम सुझाएं जो हमारे सवालों को सुनने के लिए और उनका जवाब देने के लिए तैयार रहें शु कर दो